लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें है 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 में यह कै cigar रही किक अपयर में थूढें इस देखने रहिए पीर-पेर-बाबा से मांगों की मांगे रहा है तुछ मांग रहा है जब अत तो पीर बाबा मेरी मदद करें तुझे ढूलने में पीर भी तुमझे ढूलने ही पाएगा क्यों पीर बाबा हमारे हैं तुछ से ज्यादा वो मेरी मदद करेंगे चुपने में अच्छा ये बात है हां ये बात है तो फिर तू चुप के देख ले थाले तू आखे बन कर अच अरे हीरे, तू काहा भागी फिर रही है? मैं दीदो के साथ लुका चिपी खेल रही हूँ. दीदो कौन? वो भी यह शादी में आया हुआ है, वो देखो. यह लग्की भी तौबा है, पहुचती बाद में है, रिष्टे पहले जोड लेती है. ऐसी प्यारी बच्ची के साथ कौन रिष्टा नहीं जोड़ेगा? मैं तो खुद अपने बेटे सैदा के लिए, तेरी बेटे हीर का हाथ मांगने वाली है. सैदा की मा, इतनी भी क्या जल्दी है? अभी तो मेरी हीर ने होश भी नहीं संभाला थी. इसके होश सम्हालने तक तो रवजाने कितने ही रिष्टो के पैगाव, तेरे घर का दर्वाजा खटखट आ रहे होंगे? अभी तो जिसकी शादी में आए हैं, उसकी खुशी में शरीक होते हैं. उनकी खुशी में तो तब शरीक होंगे न, जब उनको मोजू चोधरी की खातरदारी से फुरसत मिले? मोजू चोधरी को भी बिराया है, और नहीं ही तो क्या, वो देखो. अरे चोधरी साफ, आपके खांदान की किसी भी रस्त में शामिल होना, किसी भी खांदान के लिए बड़ी इज़त की बात है, बला हम क्यों नहीं आते, यह देदो, इदर आ. अब्बा, श्ष, हम लों लुकाचुपी खेल रहे हैं. वाज शरीफ है, कहें टिक्केर ही बैठता है, चोधरी साफ. मैं जरे बद्दूर, यह तुम्हारा सबसे छोटा बिटा है, ना? हाँ. अब्बा. वाई, हीरे, मेरी बेटी. चोधरी, यह लोग यहां कैसे? भाई, जैसे तुम्हें बुलाया है, बसे इनको भी बुलाया है. और तुम दोनों को यहां बुलाने के एक वज़ा और भी है. तुम दोनों के हाथ बिलवाकर तुम्हारी पुरानी दुश्मनी को हमेशा के लिए खतम कर दिया जाए. ठीक है ना? मैं भी लेकर आता हूँ. आओ, चौधरी, आओ, आओ. तुम्हारा इंजार हो रहा था. भभी और बच्चे तो कब के आ गए? तुमने आने में कहा देर कर दी? आने में तो कुछ देर हो गई, चौधरी. लेकिन जाने में देर नहीं हो गई. चोटे, चौधरी, कैसी बात कर रहे हैं? इसके हलावा और कोई बात नहीं हो सकती, चौधरी. तुमने इन लोगों को यहां बुलाना था, तो फिर हमें क्यों बुलाया? इसलिए कि अपने बोते की शादी के मौके पर तुम दोनों की पुरानी दुश्मनी को दोस्ती में बदलकर तुरी खुशी बनाई जाए. यह ना मुम्किन है, चौधरी. चौधरी, दुनिया में कुछ ना मुम्किन नहीं है, यह सब बातें बात में करेंगे, और पहले कुछ खापी लो. जब तक हमारे दुश्मन इस घर में मौजूद है, चौधरी, हम इस घर का पानी तक नहीं पियेंगे. हमारी मौजूद्गी में सिर्फ इसी घर का नहीं, बलकि कहीं और का पानी पीने के लाइट भी नहीं रहोगी के दो. तेरी मौजूद्गी में हमें पानी की जगा खून पीने की आदत जो पड़ गई है, बोल, पिछली बार की तर आज किसका खून पिलाने आया है? तेरा के दो, तेरा! तेरा! तो मौजू शॉद्गी, तुम दोनों मेरे अजीद हो, जो मेरी मती खराब कर रहे हो, वो नी मानता तो तू मान जा! वो बड़े बापका बेटा है क्या? अजाओ, अजाओ, अजाओ! जिस मकसद और जजजबे के तहत मैंने आप लोगों को यहां आने का दावता मा दिया था, आपकी इन हरकतों ने उस जजबे कही नहीं, बलके मेरी और मेरे प्यार की तोहीन किया है, जनील किया है मुझे, जनील किया है, अपने पोसे की शादी पर ऐसे दोस्त, ऐसे प्रान बुलाए जाते हैं, हमें भारुखने की कोई चरूँ सही है, और चल, उठ, जब मिलेंगे, जब पीर बबाव मिलेंगे, मैं दुआ करूंगी, चल देदो, यू तो इश्क की ये दास्तान बहुत पुरानी है, मगर वक्त के साथ-साथ इसका अंदाजे वयां बदलता रहता है, कल तक लोगों ने इसे अपने अंदाज में बताया था, आज हम अपने अंदाज में सुनाते हैं, क्योंके इश्क तो इश्क है, होदा ही जाने इसके और कितने माने हैं, क्योंके अंदाज में, क्योंके अंदाज में अंदाज एंदाज में वे इसके आज हैं, कर दो कि प्रुरूल जाह रूजा तर मुड़िके बिलूब कुछित जार फिर्फशका वे लुटना हूश़ तर नॉट कि, आधि टो को झालख को च तुरूर थजादा ऑा हुटे ही और मुड़िके घरो देम प्रूबरे नॉट प्रुट कि लग खूुझ जब झाल मुझे अजय झाल अजय को जा लगना है कि अब तो पर वह चराग और तू हर सुभा शाम तेरा तो यही काम है अब तो यह बिचारा चराग भी उब गया होगा मगर तू नहीं थकी अरे कुछ तो पता चले तू दूआ क्या मांगती है पता भी चल जाएगा तुझे एक नाएक दिन उताबली क्यों होती है उताबली और मैं अरे यही देखते देखते तुम्हें इतनी बड़ी हो गई मगर आज तक मुझे कुछ पता ना चला और तू मु लड़कियां क्या मांगती है लड़कियां और क्या मांग सकती है सिवा इसके कि उन्हें एक अच्छा शाहर मिले अब यह बच्ची नहीं रही और आप इतना लाड़ भी मत किया करो इसे वरना कहीं यह बला सर चल गई तो उतारे नहीं उत्रेगी तुम फिकर मत करो सुल्ता चल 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 अरे कहा जा रही हो तुम दोनों दरिया पर बारादरी में वो क्या है में जीरता है ससुराल से हम लोगों ने उसे वहां बुलाया है अच्छा अच्छा जल्दी लोटाना शाब तक लोटाओंगी चल ना चल्दी अबा मैं सोच रहा था वो हमारी चिंचोट वाली जो जमीन है वहां भगया रहे उसकी देखभाल मुश्किल है तो क्यों ना हम चाचा कैदो को वहां भेज़ दें से अरे ना ऐसा कादा मत करना उस पाल को वहां नहीं भेज़ना उजाकर वहां सर्फ दो काम करेगा एक तो स मारी जमीन पर भांग बोदेगा उस भांगोरी को यहीं रहने दो कि अधार कि अधार कि अधार की चितनी तारीव की जाए कम है मेरा बस चले तो मैं दुनिया भर की जमीन चुत्वा कर उसमें भांग बुआ दो फिर जिन्दगी कटे तो भांग पीते भांग गोड़ते और भांग की च्छाव में सहते कि अधार पीते ही बदन के हर कोने में ठंडक हर जोड में तरावट हर शय में सजावट और हर रग में बगावट वा इसे पीने के बाद ही मेरी आंखें खुलती है इसके बगाएर मुझे कुछ भी दिखाई नहीं देता कुछ अरे काजी साब बच के का जा रहे हैं आये काजी साब कहा जा रहे हैं खुदा ने जिंदगी बख्षी है तो उसका कुछ तो लुट उठाई है क्या भांग घोटी है पठो ने दो कठोरे पीएंगे तो खुद को खुदा ना समझने लगे तुम मुझे कहना लाहॉल मिला एंसफल के लुटती है और अरे मैं पूछता हूं कह दो तुम इतनी भांग क्यूं पीते हो रहे काजी साब कि बावजूद भी इसी वज़ा से तुम्हारी शादी नहीं हो पाई और तुम अभी तक नहीं सुद्रे अरे यही अकेलापन तुम्हें काटने को दोलेगा सारी उम्र काहे का अकेलापन यह भांग जो है मेरे साथ जब इसके सारे इतनी गुजर गई तो बाकी भी गुजर जाएगी अपना तो अब यह काजी साफ की भांग पी और जी बाकी सब अलाह अलाह और खैर सलाह तुम नहीं सुद्रोगे कैदो कभी नहीं सुद्रोगे यह सारे आसार नाउमीदी के हैं कि देखो के तो दूसरों से नाउमीदी चलती है लेकिन खुद से नाउमीदी बड़ी खतरनाक होती है समझे चलता हूँ खुदा हाफिस काजी साब नाउमीदी कैसी नाउमीदी अब जाए नाउमीदी चली आ रही है एक साथ कितनी सारी उमीदों अब आए मैंने का सोने ओ रास्ते का रोडा समझ कर कम से कम एक ठोकर ही मार दो प्यार से ठोकर क्यों हम तो तेरे जैसों के लिए जुत्तिया भी साथ लेकर चलती है अई सुवान अल्ला इसी बाहने हमें या वे यूदन तो कर लेती हो लगता है लंग्डे ने आज ज्यादा ही भंग चड़ा रखी है अरे भंग की कसम तेरे मुझे लंगला सुनकर भी मुझे बुरा नहीं लगता मन में एक गुद्गुदी सी होती है तेरी ये गुद्गुदी मिताने वाली दबा भी मेरे पास कहे तू पिला दू अरे तू प्यार से जहर भी पिला देगी तू मैं पी लूँगा निकालो नहीं अपनी जुत्तियां शुक्र कर तेरे हुसन की असरत में अपनी तौहीं का जहरीला घूप चुपचा पीजाता हूँ वरना इतना जहर है कैदों की हर सांस में कि एक घुंकार मारूंगा तो सारी दुनिया भस्म हो जाएगी वाँ चाचा आज फिर ये दुनिया भस्म करने पर उतर आए अब्बु ने कितने बारतुर से कहा कितनी भांगना प्या करो जब भांग का नशर तुम्हारी दिमाग पर होती तो उसे ऐसा जवाब देती कि जिन्दीगी भर मेरे सामनी मुझ खोला भूल जाता अच्छा हां फिर कभी ऐसी बात की तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा चलो अच्छी रभ बुरी नजर से बचाए जीनत शादी के बाद तेरा रंग रूप कितना निखराया है तेरे सस्राल वाले तो तुझे देखकर निखाल होगे होगे मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि अपनी जीनत जैसी खुबसरूत लड़की इसके पूरे सस्राल में नहीं होगी अरे मेरी सस्राल की तो छोड़ पूरे तक थाजारा में सिर्फ एक ही लड़की के चर्चे हैं किसके हैं। अरे अपनी हेर के है। मेरे धजीनत तक थ bench तो हमारे गाउं से बहुत दूर है तो वहां हीर के चर्चे कैसे हो सकते हैं। जब भहा के लोगों को मालوم पड़ा कि मैं ज़ंक से आई हूँ। तो वहां के हर लड़की ने मुझसे यही पूछा, हीर देखने में कैसी है, वो पहनती क्या है, उसके शौक क्या-क्या है, और जब मैंने उन्हीं यह बताया कि हीर मेरी सहली है, तो मुझे छोकर उन्हें ऐसा लगा जैसे नोने हीर को छुलिया हो। तो तूने क्या कहा? मैंने उन्हें कहा कि हमारी हीर इतने ही खुबसूरत है कि वो हाथ लगाने से महली होती है, जीनत, अच्छा जीनत, क्या सच मुझ तक थाजारे में अपने हीर के मुकाबले कोई खुबसूरत लड़की नहीं? लड़किया तो ऐसी ही है, हाँ लड़के अरे तत्ता जा रहा हो, उसने अपना दिवारा बना रखा है, वहाँ के चौधरी का सबसे छोटा बेटा, दीदू अरे अरे तू कहां खो गई? कहीं नहीं अरे देखो जरा ये तो ऐसे शर्मारी जिसे दीदों को बर्सों से जानती हो हाँ शायद मैं उसे चन दीएम चने अपो केसा दिकता होगा हाँ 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 अरे हम क्या इतनी गय गुजरी है जो इसे यहां देखने आता है और क्या मुझे तो लगता है पानी भरने के पाने ये खुद इसे यहां देखने आती है तो क्यों जलती है खास तो वह तुछे भी नहीं डालता ना सही वगर हम सब तहीं से खास जारती है है एक गम हो जाए हो जाए ठीडो या यह थीदो अ कितनी बार तुम लोगों से कहा कि बीच पर मत करो अरे तो हम पर ना सही पीर बाबा पर तो कुछ रहम कर अगर इसी तरह तो पीर बाबा की सिराने बैठकर बासरी बजाता रहा ना तो बेचारे पीर बाबा करवटें बदल बदल कर बेहोश हो जाएंगे पहले तुम अपने होच की दवा करो हमारे होच की दवा भी तो तेरी पास है तुमलोगों के अप contemporary to Hakeem के पासी मिलेगी लाओ थोड़ा पानी पिलाओ मुझे हमारा लुकमान थो तु ही है धी तो अभी जाकर बताता हूं तेरी अम्मा को मैं जाने कब मरजानियों की यह नौजवान कौन था दीदो मौजो चौदरी का छोटा बिता क्यों बाबा अपनी तरह उसे भी फकीर बनाना है अरे यह तो खुद बहुत बड़ा फकीर है इसके माते की लकीरे बता रही है कि यह दुनिया में बहुत बड़ा नाम करेगा शोहरत होगी इसकी ऐसी शोहरत जो खुश्बू की तरह सारे जहां में फैल जाएगी और कयामत तक जर्रे जर्रे से उसकी महक आती रहेगी अल्लाहक अपना तीदो गया आजा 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 इतने देता खाना भाई अम कब से खाने पर इंतिजार कर रहे हैं यह वह वह भी दीदो इधर भी आजा भाई आज एक अर्यिझेश अरे में लें अरे उ क्या खा रहे हैं अरे प्रे मक्षन कर चारा है अरे क्या कर रहे हो तुम लोग कि इसे हाथ मों तो जो खनाहिं डो तो चेपार बिच्षाब अरे खा ले भी दो लसी पी ले और जल्दी से हाथ मूं दुआ मैं तेरा खाना लगा देती हूँ अजय दो क्यों ज debates करें जैंगे तो सुने च्जी अब भात करनीे बड़े भाई उसी की भात करने निले मेरे लिए के सारी दुनिय में वहीं एक लडकी रह गरिये है क्यों क्या बुराई है उसमें मैंने कप का कि उसमें कोई बुराई है वगर मुझे उससे शादी नहीं करनी है और फिर किसे करे का शादी आखिर आखिर आप लोग मेरी शादी की पीचे क्यों पढ़ें हैं क्या मिलेगा आप लोगों मेरी शादी से हमें हमारी दिमेदारी से च्टकारा मिल जाएगा और तुछे तेरी आवारा करती है और नहीं तो क्या यह तो सारा सारा दिन काम की गललियों को में हमें बड़ी शर्म आती है जब लोग आकर हमसे यह कहते हैं कि तो सारा दिन काम के लिगे के पास बैट कर लड़किए को तैक़ा करता है जूट कहते है यह लोग前 कोई लड़की है इस लाइक जिससे देखा जाए अच्छा तो गाउं में कोई लड़की है यह नहीं इसके लाइक, यह समझता क्या अपने आपको? बस यह समझ लो भावी, कि मैं अपने आपको छोटी भावी की बहन के लाइक नहीं समझता? हाँ, हाँ, मैं भी देखती हूँ, तु कौन से सियालो की हिर ब्याह कर लाता है? क्या सोच रहा थी तो, तुझे अपनी भावी का आइसान मनना चाहिए, अपनी छोटी भेहन का रिष्टा कर रही है तुझसे, वरना तु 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 वरना मैं क्या, जिन्दीगी बार कुआरा रह जाता? और नहीं तु क्या, कौन करेगा तुझे से निखटू से अपना रिष्टा? इसका मतलब यह, कि अब मैं तुम लोगों की आँखों में खटकने लगा हूँ. तुने तो जब से होश संबाला है, तब से खटक रहा है. सिवाए मुस्त की रोटिया तोड़ने और आवारा गदी करने के अलावा, तुझे और आता ही क्या है? हम बैठी है ना, तेरी नौकरानिया, पका-पका के खिलाने के लिए, यह ले, खा. निदो, ऐसे खाना चोड़के खाना जा रहा है? इतना सब सुनने के अबाद, कोई गहरत्मन भला यहां कैसे रुख सकता है? निदो, तो पागल तो नहीं हो गया, नहीं हम तेरे भाई हैं, तेरे कोई दुश्मन तो नहीं, तेरे भला एक चाहेंगे ना, चल, चल के खाना चाओ. आज के बाद इस घर का खाना तो क्या, पानी पीना भी हराफ हूँ. रुख जादीता, रुख जादीता, रुख जादीता, ऐसी थम्कियां यह बहुत बार पहले भी दचुना है, शाम तक खुद ही लाट आएगा. अलाहक नहीं मिलेगा सुकुम यहां, नहीं मिलेगा तुझे, तु इसके सुरों के समुंदर में चाहे जितने भी गोते लगा ले, नहीं मिलेगा यहां. जवाब, ना जाने कब कहां, किस जहां में तेरे वजूद का कोई हिस्सा गुम हो गया था, उसकी तलाश में भटकता है तेरा अदूरापन, हाँ बाबा, भटकन भी है, अदूरापन भी, अब तुमी को यह रास्ता दिखाओ बाबा, मुझे तो हर चीज बेमानी लगती है अल्ला हक, तेरी भटकन में ही तो तेरे सुकूम का रास चुपा हुआ है, बटक, बटकता जा, दर्या चिनाब के उस तरफ की मिट्टी से तेरा कोई गैरा रिष्टा मालूम होता है, अपनी भटकन की उंगली पकड़, अपने अधूरे पंग की रहा पे निकल, अपनी पे आशे में नए माने नजर आएंगे, जान, रब तेराने के बाँ हो अधेर यह दर्वाजर पर खडी खडी किसका इंतजार कर रही हो तुम, रात हो गई पर धीधो अभी तक नहीं आया, इतनी देर तक तो वो कभी बाहर नहीं रहता कहां गया होगा अरे भावी जाएगा कहां दर्गा पर बैठे हुए बासुरी बजारा होगा आ जाएगा सुभा से उसने कुछ नहीं खाया कब तक भूगा रहेगा विचारा उसे मना कर लाओ मैं देखता हूं से ठेरो मैं भी चलता हूं भावी आप फिकर मत करो उसे लेकर ही आते हैं कर आखे की सर्दी पढ़ रही है अरे अब्दुल हमारे दीदों को तुमने कहीं देखा है हमने तो नहीं देखा क्यों कहां चला गया हो तुम उसकी फिकर करते हो जिसे खुदा ने बेफिकरी से नवादा है मैं कुछ समझा नहीं बाबा लेकिन वो समझ गया था इसके वो पूच कर गया या अगर कहां पूच कर गया अपनी मंजिल की तरफ अपने मकसद की और कैसा मकसद कैसी मंजिल बाबा फकीरों की मंजिल कोई जानता है बला ये तो वो जानता है जिर्फ वो कि वो उमीब है चाह माई लो कोरा है घा ऱजेढा है, है जिर्फ दोश कैंक है अच्छा आप सावान करें नहीं है यह कौन सी जगाय भाई बारा दरी मगर तुम इसके आसपास भी नहीं भठकना वरना जहां से आयो होना वहीं खोटे सिके की तरह पहुंचा दिये जाओ के क्यों कि यह बारा दरी यहां के चोदरी की सरचड़ी बेटी हीर की है कर दो है हुआ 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 है यह तीरी शरारत थे मेरी शरारत क्या मुझे सोते हुए तुने कुछ किया था नहीं तो बलकि तु जिस तरह चौक कर उठी मुझे तुछ पर हसी आ गए पता नहीं कैसे मुझे जपकी से आ गई और फिर आचानक अजीब कमकपी के साथ आंग खूल गए जैसे किसी ने जिन च सेरकर के बड़ा मजाया मगर तो कष्टी वाले को छेड क्यों रही थी उसको मेरी पलंग पर यह कौन सोया हुआ है कितनी हमत हुई होगा कोई शैतान या सौधाई जिसे यहां सोते वे ना डर लगा ना शरम आई मजात नहीं बेगो जा उस लोड़न के बच्चे को पकड़ कर ला के रत वाली करता है मेरी बारा दरीकर चाहर जल्दी जा रही हो आज तक किसे कितनी जुर्ट नहीं हुई कितनी हिम्मत को ओई कौन हो तो कि लगता है पीर बाबा ने तुम्हें ढूंडे मेरी ही मदद की देदो हाँ कि अपने चेहरे के इंची राखों से पल्कों की चिल्मन तो उठाओ मुझे तक रोश्टी तो आने तो कब से भटकता फिर रहां अंदिरों में अब मन्जिल की एक चलक देखने तो इसी रोख इसी रूख की कशिश का जादू ही रहा होगा जो मेरी उंगली पकरकर मुझे यहां तक लिए आया यारा यह इत्वा कि कोई या तेरा ही करिश्मा है मेरा दिल मेरे हातों से पिसला जाता है मुझे तो अभी वी यखी नहीं हो रहा कि मेरी भटकन मेरी बेचैनी का सिला इतना बेविंसाल होगा मेरी बेकरारी का करार इतना लाजवाब होगा एक जर्रे की किसमत में खुस्नका ऐसा माताब हो नहों तुम मेरे माली की दीवी वोस होगा तो जिसका अदब ही मेरा इमान है जिसकी अबादत मेरे जनून का इंतिहान बस परना कहीं मुझे अपने नसी पर गरूर ना हो जाए गरूर तो मुझे होना चाहिए जिसके अधूरे पन ने यह रंग दिखाया कहां रगरग में बेजारी तसवर तक में वीराना कहां सारे गुलिस्ता का शभाब चलके आया है जाल जाल दी अंदर है अल्ला किसी को मालूम नहीं होना चाहिए कि तुम कौन हो और कहां से आये हो मगर कौन हो आदनी किदर है यह रहा हो मुझे तंडा कुछ बताया इसने कहां से आया है जी नहीं बताया तो अभी बतायेगा ऐसा चपू चलाओंगा मैं अपनी साथ पुष्चों की कानी सुनाएगा यह आपको इसकी कहानी सुनी मैंने तो आपने सुना यही रखवाली करता है मेरी बारादरी की हां अगर मैं चूड़ बलो तो मैं दर्या में डूब के मर जाओ जी पता नहीं यह दर्याई कोड़ा अंदर कैसे आ गया जी पहला मुका है इसलिए चोड़ दिया जी चल बेगो सरकार यह तो बताओ कि इस दर्याई कोड़े के साथ सलूक क्या करूं मैं यह कोई परदे से मुसाफिर है रास्ता भटक गया है इसलिए यहां आ गया इसकी रेने का कहीं बंदोबस कर दे हाँ चल हम चलते ही तू तू ने इसको छोड़ दिया अरे मिया यह खुशी के लिए आपको यही जगा मिली थी क्या मतलब मतबल यह कि आज आप खुद तो मरते ही मतले साथ में मिरवार डालते कि बंसी तो यूँ पगड़ रखिये जैसे क्रिशन कर नहीं या तुम ही हो चलो तुम्हारे ठैरने का बंदोबस कर दूं कहीं कहां अरे गाओं के बार एक सराय है वहां चलो है अधयर छुप तु देखने रही मैं पी चुछ मांग रहा हूं ना मतिर भाबते अ तो पीर बाबा मेरी मदद करें तुझे ढूने में फिर भी तुम्हें ढूने ही पाएगा क्यों पीर बाबा हमारे हैं तुछ से ज्यादा हो मेरी मदद करेंगे चुपने में अक्षियों ने अक्षियों से मिलके कर लिए सोगे दिल के और अरभा दिन्याए मुश्किल के कर अरभा दिन्याए मुश्किल के पहले ही नजल में जा निकली ना न निकली ना आ हा निकली बस रहे गे शर्म से लबस के और अरभा दिन्याए मुश्किल के और अरभा दिन्याए नजर से अपनी तोने मुझे ये क्या शय बिला दिया है खुदा जाने ये कब देगी खुमारी ही खुमारी है नहीं इस खामोश्य को इतनी चल्दी मत तोड़कता अब इभी इसमें तुम्हारी बाउसुरी के सुर्ट तेर रहेगी पहले उन्हें मेरे अंदर जस्प हो जाने दो तुम्हारे सुरों के उड़ान जितनी ऊची है तुम्हारे खामोशी की गहराई उतनी ही गहरागी मुझे उसकी थापारे ने तो तुम खुदी शवाब का एक ऐसा दर्या हो जिसकी हर मोज मेरे सुरों की उड़ान भी है और मेरी खामोशी का बयान भी है मेरे तसवर की हर उरान तुम्हीं से शुरू होती है और तुम्ही पर आकर खतम देती है मेरा आगास तुम मेरा अजाम तुम बस तुम ही तुम हुआ जा दिन ने तुझको पकारा रब ने बनाया तुझे मेरे लिए मुझे तेरे लिए रब ने बनाया तुझे मेरे लिए मुझे तेरे लिए दिल तड़ पाया तेरा मेरे लिए मेरा तेरे लिए रब ने बनाया उझे मेरे लिए उझे तेरे लिए दिल तड़ पाया तेरा मेरे लिए दिल ठाहिittel बनाया तेरे लिए दीजे बनाया तेरें आनाय बनाया तेरे लिए दोञ फजे लिए इस मेरे लिए पुदिए था आज की अब की मुलाकात नहीं है तेरी या मेरे सोच बात नहीं है तेरी या मेरे सोच बात नहीं है हुकम इलाही है ये की करिये रबा की करिये रब ने बनाया तुझे मेरे लिए मुझे तेरे लिए रब ने बनाया तुझे मेरे लिए मुझे तेरे लिए बनाया तेरे लिए प्रुझे मेरे लिए रब चुझे मेरे लिए ये ये तेरे लिए कि कर दो. कर दो ब्रहाएँ परन कर दो दो ऑाँ प्रॉबस कर दो अचे उर्ड़र रहाएँ अब प्रयाइ़। अपने खुदा का इमार बना के अपने खुदा का परमार बना के अपने खुदा का परमार बना के अपने उसाए हमने वादे किये हमने वादे किये रबने बनाया तुझे मेरे लिए हुचे तेरे लिए और खुदार तुम सारे नौकर अपने साथ ले जाओगी तो यहाँ परमार बनाया तुझे मेरे लिए पर खुदार तुम सारे नौकर अपने साथ ले जाओगी तो यहां का काम कौन करेगा अब या तो आप दूसरे गाउं में जाकर इतनी जमीन ना खरीदते और अगर खरीदी है तो इतराज करें सच पूछे तो इतनी बड़ी जमीन को समालने के लिए अभी भी नौकर कम पढ़ते हैं इसलिए मैंने के दो चाचा से का था कि वह अरे ना मतलो उस नालायक का भांग गोटने से फुर्चत मिले ना उससे तब जाकर नौकर डूंड़ेगा अब लुड़न कह रहा था दरिया पर से कोई आदमी आया है और उसको काम की तलाश है तो उसे बुलाया के नहीं बेटे बुलाया अब बूब वो उसको लेके आज ही हाने वाला है यह कि नौकर की जरूर्थ है यह क्या लॉकरी करेगा यह तो बड़ा नाजुक सा लड़का है अब जो काम आखोगे को ही काम यह फॉरं करेगा फॉरं अच्छा हो देख भाई जानवरों काम करने के लिए जानवर बनना पड़ता है हमें अपनी भैसों के लिए चारवाही की जरूरत है ओ जी यह जानवरी वही तुम आय कहां से हो मेरे माबाप नी रहे भाई है उनकी बीवियों ने जढ़ा करवा दिया इसलिए घर छोड़का चला आया मैं तो कहती हूं रख लो एसे एक तो जरूरत है और यह कहां मारा मारा फिरेगा आहो जी आहो ठीक है ठीक है सुल्टान इसे तुम काम समझा कर देना और बाड़े मिरेने का इंतिजाम कर देना जा जा मैरबाने जोड़ी चल अरे बिचल खाना है और चोटे जोजरी सलाम चपू चला के यह सुल्टान के साथ बर्खुरदार कौन था नौकर रख लिया है नौकर के ऐसे होते हैं क्यों चाचा नौकरों के कोई खास श कहते हैं ठ्यां कोईाब ठ्याब तो होती है ना जैसे तो रेचेरेप्र बांग की। अब आधी बांग का नहीं मतलब दूए वाग की. artosh तुना था जन्नत के बारे में, लेकि तेरी आगोष से बैदा जन्नत और कहां मिलेगी? तेरी मौजूद्गी से ही यह आगोष जन्नत है, रांजयी, और तेरी मुहबत के सदके यह हीर हीर, वरना तेरी बजर, मेरी क्या है एहिमियत? वहीं, जो खुद को देखने के लिए बेताब शक्स के लिए आएने की, इसलिए तो ताकता रहता हूँ, तुम मैं खुद को, और खुद मैं तुम्हें है, तुझे पाने के बाद, मुझे यही महसूस होता है, कि मैं तेरा ही खुयावा हिसा थी, रांजया, तेरे बगार जान हाई रपा, यह कौन हो सकता है, शायद पहला इंतिहान हो, मुझे तर लग रहा है, कि यह अमी को, हम तोनों पर शक्ता नहीं होगी आरांजय, तुम जल्दी से चुप जाओ, इसके पीछे, मैं देखता हूँ चौदरी जी, आप खेरेत तो है न, अभी मालूम हो जायदा, घवराता क्यों है, पीछे हाट, नौकरों की कोई खास शकल होती है, क्या, दे चौदरी, क्या ढूनरे है, मुझे वदाईए, मैं ढून देता हूँ, जादा हो, शर्मत बन, अभी दिखा था तुझे, कहा है वो, वो कौन, बनता है कमीने, जान उरों के साथ क्यादों को भी चलाता है, इस मुए भंवाडी के कहने पर हम लोग यहाँ चले आए, पहले हीर को उसके कमरे में तो देखते हैं, तुमें देखा नहीं, अरे हाँ आप देखती, इसके कहने पर मेरे तो होशी उड़ है, वो यहाँ नहीं मिली, तब यह बात सूजी, तुर फिटे मो, चल चल, मेरी बात, तुर, अब आमी, आप लोग इस वक्त सब, सब छीकता है, ना, हाँ, वेड़ी, तेरे इस बद्दिमाग चाचा को छोड़ गार सब नहीं कह, क्या हुआ चाचा को, फिर भांग चड़ क्या कोई ख्वाप दे कर डर गई, डर तो मैं क्या था बेटी, खर तुर जा, जा अंदर सोजा, चलो जी, चाचाचा मेरी बात, चाचा मेरी बात, अच्छा अप सोजा, डर ना नहीं, लेकिन, पाप की नसरों में, चाचा को नीचा दिखाने में आज तो तु काम्याब हो गई, लेकिन तु भूल गई कि मेरा नाम कैदो है, कैदो जिसे चक्मा देने से, खुदा भी खबराता है, इसका मतलब तु और ही, हम सबसे छुपकर अकेली बारादरी में चाहती रहे हो, यानि मुझे तो सारी डाल ही काली लागा है, यानि कि अब हमारी हीद किसी और की होने वाली है, होने वाली नहीं हो चुकी, मुझे के मालूम, बताना, अरे-अरे, तुम सब खुद चल कर देख लो, लेकिन इस वक्पर होगी कहां, वहीं, बारादरी में, रुक यूँ गये, तुम्हारे सुरों की साहरे, मैं जाने कितनी दूर किन के अरायों तक उठती चली जा रही थी, इसलिए तुम्हाने सुरों की डौर खीच ली, ताकि तुम्हेरे पास लोटाए, अपने तसवर में भी तु कहीं मत जाना, मेरा के ला रजाओंगा, तुम्हारे बगेर तो, मेरा तसवर पी सोना हो जाएगा, और मेरे ख्वाब अधुरे, हो रहे, हमने तुझे सारे गाउं में डूढ़ा रहा और तु यहां में थिया, तुम सब पर रपका कहर बरपे बेशरमो, रपका कहर तो जब बरपेगा तब देखेंगे, अभी तुम सब कहर देख, चलो इसे मेरे खर ले चलती है, तुझे खीश कर ले जाओ, चलो जाहें जितने सितारे साथ हो जाएं, मेरे चांद का फिर भी कोई जवाब नहीं अरी पे शर्मो, कुछ तो शर्म करो शर्म तो तुझे आनी चाहिए, हमसे मिलने का बहाना करके रांजी सेश्क ले रांदिया चोड़, रांजी ने तुझे ऐसी कौनसी बुटी सुगा दी है, जो तो अपने पुरानी सहलियों को भूल गई है अरी, सच-सच बताना, आग दोनों तरफ बराबर लगी वी है, या फिर तो अकेले उस लिखार में दूबी हुई है अरे, मैं बताती हूँ, ये तो दिन रात रांजी की नाम की माला फेक्ती रहती है, इससे तो रांजी की प्यार में सारी दुनिया भूला डाली हुई है क्या ही सच है ये? अच्छ है, बताना बताना, बताना, आरे, बताना एक किनारी ये दुनिया, एक किनारी रांजा बीच मी साथ सबंदरों से भी गहराग का दर्या इस दर्या में में नीदे नी तश्टिया जड़ोई रांजा, रांजा करके करते, फिर दिवानी हुई रांजा, रांजा, करके करते, फिर दिवानी हुई रांजा, रांजा, करके करते, फिर दिवानी हुई रांजा, रांजा, करके करते, फिर दिवानी हुई कर दो कर दो रग जाने कब जेले रग जाने कब जे उझे पुझे पुझे प्यार में ठाब दिन्य रात मुझे मुझा का एक खबर नहीं मैं जब जागी कभ सुए रांज हा रांझा करते करते हिर देवानी हुए रांज हा रांज़ करते देवानी हुए प्रिटिए ने चाहिए। मुझरी कभी गवाली है रख जाने सुद बुद अपनी मैंने कहा रख डाली है मुझरी कभी गवाली है रख जाने सुद बुद अपनी मैंने कहा रख डाली है यादन सोड़ी साजन की फिरती हूँ कोई खोई राजा राजा दरखे करते फिर गवाली है तराजा दाजा तरखे करते फिर दिवानी हूई राजना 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 मुझी अडियों ऐसा लगता है इस प्यार की ओत निचोली में जाते मुझे को मिर माबुल ने इठा दिया दोली में में मत पूछो पित नो रोए रांचा रांचा करके तरते तीर दिवानी हुए रांचा रांचा करके तरते तीर दिवानी हुए तेरे बाप की आकल पर तो पर्दा पढ़ गया है अरे अगर पगडी के तुर्रे पर दाग लग जाए तो वह पहले दूसरों को इपता लगता है पहने वाले को तो तब पता चलता है जब सब उस पर थू थू करते हैं लेकिन चाचा अभी तो सब लोग तुझ पर थू थू कर रहे हैं अरे भांग के नशे में तो अपने घर की इज़त को उच्छालने में लगा हुआ है अगर ये बात है तो तू भी बैट रात भर में सब कुछ तुझे तेरी आंखों से दिखा दूँगा देख चाचा इसम ने बाप की असलिया उलाद खुदा हाफिज जो मेरी आंकों ने देखा है उसे देखने के बाद तुम दोनों बाप बेटे की जिन्देगी भर की ने ना उड़ गई तो ये राख मैं अपने चेहरे पर हमेशा के लिए मन लूँँगा लूए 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 मुझे दियों की कऑर है जो सुभाओने तक चाप जाएगी अजिए भूथ अगर यहां से कुजरें तो अगर यहां से कुजरें तो यह सब क्या चाचा कैदो की चाल का मुख दोड़ जवाब अगर वो कैसे मारे ने राख भिखेरते रास्ते में खेर चुण अभी तुम्हें तुम्हारी आगोश में तुम्हारे प्यार को छोड़कर सारे दुनिया को भूल जाना चाहते हूं तुम्हारी करी है मेरे खुदा हुआ तो भेरे खुरी है मेरे खुदा हो जानर जुदा तुम्हारी कि तेरे बगएर यह जगा कालकोट से यह ज़ने थी कि तेरे आती ही जन्दत हो गई रांजना तेरे साथ तो दोजक भी जन्नत हो जाते हैं यह चिराग जो ठक के बुझ चला था तेरे आते इसमें रोश्णी लोटाई बहुत इंतजार करना पड़ा ना तुम्हें तेरा इंतजार ही मेरे चीने का सर्या है हीरे और तेरी मुलाकात ने जिन्दकी का सर्माया यह तुम्हारी महरबानी है रांजी महबत में महरबानी नहीं होती इश्क में दोनों ही दाता हो जाते हैं प्यार करने वाला भी और प्यार पाने वाला भी उपर वालों ने प्यारी तो एक ऐसी चीज़ बनाई है जिसे जितना बाटों उतना ही बढ़ता जाता है कि सुबा होने को है कि कभी तो शाम ड़कर हमरे बीच आजाया करती थी और अब सुबा होकर हमें आलग होने का इशारा करने लगी है अच्छा मैं चलते हूं कि फिर आओंगी कि कि अधिन है कि आफ देखो अधिक प्र्च आख जाए एख कि अधिर यहां किसी कम बखत ने तक अधिक किसी दुष्मन ने यह तहूं वन्हों टोटका चिया है। टिडे पड़े उसके सत्यनास उसका बेडा घर खो। यह को यह देखू। की निशान भी मिलेंगे इस राख पर भूत के कदमों के निशान भूतों की सारी जिंदगी इसरी भांग नहीं पी है बलकि थोड़ी बहुत जिंदगी भी जी है अब मेरे भाई को यकीन आएगा कि कैदों ने किस तरह उसे वफादारी की है देखो भूत की निशान इसके दे लगता तो ऐसे ही है चाचा कहीं रात को मेरे जाने के बाद तू भांग पी कर यहां नाचता तो नहीं रहा क्या बखबास करता है मुझे भी ऐसे ही लगता है हमारे घर में एक पाउं और लाठी पर चाचा ही तो चलता है और यहां भी एक पाउं और लाठी के निशान है अ चोदरी सहाब क्या हुआ ये ये राग कैसे बिखरी भी है वो तु जा अपना काम कर जा सुन तुने रात यहां किसी को देखा तो नहीं सुबा जब मैं जानवरों को चाना डालने के लिए उठा तो छोटे चोदरी यह घूम रहे थे मैंने सोचा सुबा की सेर कर रहे हैं इसलिए मैंने कुछ पूचा नहीं जूटे तेरी यह मजा उस पर क्यों बगड़ता है चाचा जब तो यह खुद कुछ याद नहीं है इतनी कि भांग मत पिया कर तुम जाओ अरे लानत है तुस पर लानत है अपनी आउलाद में कोई खोड़ हो तो लोग उस पर परदा डालते हैं लेकिन तू तो खुले आम हमारी मिट्टी पिलीस करने पर तुला है तो अबा तो बास चलिए रहे अंदर चलो पे शरम चलो अबा य कुटे की तुम सीधी हो भी तो कैसे इस तुम के हर बाल में घर के ना जाने कितने राज चुपे हुए हैं जिस दिन ये दुम सीधी हो गई हर राज खुलकर बिखा जाएगा वक्त आने दे चौधरी ये कुटा जरूर अपनी दुम सीधी करके दिखाएगा तेरे हातनों से बने इस खाने में जो मजा है इसकी भनक अगर फरिष्टा को पढ़ गई तो वह भी जमीन पर उतर आएंगे अच्छा इसलिए चलाक फरिष्टा दूसरों से नजर बचा कर छोरी छोरी सबसे पहले यहां उतर भी आया है अगर इतनी देर तक उसने खाया कम और बातें ज्यादा की है अरे खातो रहा हूं क्या कोई हमारी तरफ आ रहा है मैं वहां जाके चुप जाते हूं अल्ला अल्ला अगर मेरा कुछ नहीं रहा तो तेरा भी कुछ नहीं रहेगा ऐसे फबाबा कि दूया करकने कर बजाएं अल्ला को कोलिकर नहीं को में truly अब यह नशूर करूं अब देखना अल्ला के नाम के साथ मैं तेरे नाम का भी ख्याशे ढंका बजाता हूं वह लाम लागा पहें अपने चूरे उसे क्यों देदी क्यों क्या वा तुनिे देखा नहीं उसने चूरे खाई नहीं बलकर अपने पोटले में चुपा लें वो फखेर नहीं ता फाकीर के भेस में मेरा चाचा था केदो वो केदो था हाँ फेर अब घर जाकर चूरी दिखा दिखाकर लजाने क्या राइका पहाड बनाएगा अब मैं क्या करूँ है तो ठेर में अभी आई पेगो पेगो चलती है क्या बात है बड़ी कड़बड होगे क्या हुआ चाचा फक्या के बेस में रांजी को बेवकूप बना के चूरी ले गया चलती चलो इससे पहले वो घर पहुंचकर कोई नाटा करें हमें कुछ करना चाहिए तेर रांजा बड़ा बेवकूप है किदर आज मैंने तेरे चाचा की चाल ना बिगार दी तो मेरा नाम भी बेगो नहीं चलती चलती है यह तो कोई जंगली जनवर रटता है अरे इसको निकालो यह तो सारी फसल खाजाएगा पत्र पत्र इजा यह ले यह ले यह ले यह छुड़े से बोटे से पत्र से कुछ नहीं होगा बड़ा अजार नहीं नहीं आरे तुम लोग ने फ़कीर की बाद उतमें ख़र डारा है जो फकीर बाबा, हमें म medal कर दो, हमारी एक दो सवाल है, आप उनका जवाब देंगे? मेरे पास वक्त नहीं है. अगर फप्कीरों कर पास वक्त नहीं हुआ, तो किसके पास होगा? जो इसके पूचा, आपक racing, व्हाखो कर फ्रीजी को कि ने पूचा! हां वो यह पुछो प्वक्रच यह बताई हमारी इसे तो लंग्रा मिल जाये तो कनीमत मुर्च की आपि अच्छा हमारी गूंगा हो जाएगा अधर चलंगा हो जाएगा कुछ तो बाफोर। एक और बात है हमारी हीर का एक लंगडा चाचा है कह दूँ बड़ा कमीन आदमी है वो कब मरेगा इतनी जल्दी मरने वाला नहीं वो बाउतों को मार कर मरेगा वो आप सब लोग मिलकर मेरी चाचा को क्यों मारना चाथी हो मरियो क्योंकि वो लंगरा हमारे रास्ते में डांग अडाता है कुट्टे की तरह राल तकनता है फिड़े पड़े उस मुए को बाबा कोई ऐसे तरकी में सब की कमर तूट जाएगी तक फकीर का मूँ मत खुलवाओ अगर इतना समझ लो कि तुम्हारे एक सहेली अपने घर के नौकर के साथ भाग जाएगी जलता हूँ अल्ला आप उनसे साफ साफ कह दीजे कि जब तो सुल्तान की शादी नहीं हो जाती हम हीर की शादी की तो अधे करो वो खाना पिना चोड़कर बैच जाती है अगर तुम तो मेरी बात चुनकर लेट जाओगी अरे अरे यह कौन पागर गहें में घुछा आया अरे भाई तुम कौन हो अच्छा तो अब तुम्हारा भाई कैदो कौन हो गया अरे कैदो यह क्या उलिया बना रखा त तुम्हारी लाड़ी हम सब के मूँपर कालक पोते मैंने अपने हिसे की खुदी पोतली अरब चौदरी तुम भी तयार हो जाओ कालक पोत वाने के लिए क्या वक्ता है वक्ता था तुम मुझे कुटा समझते हो मेरे दिमाग को बांग चर जाती है लेकिन तुम्हें कौन सी कर चूरी है और यह ठुरी थे का कर आया है तुम मेरे बेटी पर कंदाना था संक्राइब वक्तास अरे सवधाई है तो रहा है यह था सवधाई हो गया यह था है कि देखो मट्टी को चूरी बता रहा है मरा तेरी मौजूद्गी से ही यह अघूष जन्नत है रांजयी और तेरी मुखबत के सद्के यह हीर हीर वरना तेरी बगर मेरी क्या है एहमियत है कि दूब लंगजा था और फिर देखो इसका में आखर सब्सक्राइब को आखर तो कहना क्या चाहता है अब कहने लाइक रही क्या गिए आई जी चौधरी साभ मैं बस यह बताना चाहता हूं कि लोग शुब सब्सक्रेदाकी को सारी रात यहीं सुचता रहा कि आखर मुझे जे यह क्या время तो फिर सोचने के बाद क्या हुआ यह तो पिर तो आने की आप लोग ठीक कहते हैं यह कि मैं सौधाई हो गया हूं भांग ने मेरा दिमाग होखला कर दिया है कि अभी तो अपनी नीक बेटी के पीछे मैं इस तरह की तोमेते लगा रहा हूं है चोड़ जो हुआ सो हुआ लेकिन नहीं चौजरी तुमने बहुत अच्छा किया जो मुझे थपड़ मार दिया वरना शायद मुझे होश ही नहीं आता चल छोड़ चाचा अब यह बता कि तुने आके सोचा क्या है सबसे पहले तो मैं अपने दिमाग का इलाज करवाऊंगा सुना रंगपूर के पास एक काउं है जिसमें एक बहुत पहुंचावा हकीम रहता है जो भंगडियों और दिमागी मरीजों का इलाज करता है अगर सुल्तान मुझे वहां पहुंचा दे तो सिर्फ आप सब कोई नहीं मुझे इस बिमारी से चुटकारा मिल सकता है शुक्र चौदरी मन में कोई मलाल ना रख चौड़ अलाविली जा जा वक्त और आदमी का मन कब बदलता है कुछ पता नहीं चौटा मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है मुझे भी कहा हो रहा था जब तक वो सुल्टान को साथ लेकर इलाज के लिए चला नहीं गया इसका मतलब अब तेरा चाचा हर रोज भांग की जगा किसी हकी इनकी घुटी भी कड़वी दवा के गुट बरेगा और तेरा रांजा दिन रा मुझे पर्दे से तावरा आया इक पर्दे से तावरा आया अंगडाई कली ने लिखे लिखे और अब दिन आये मुझे दिन के और अब दिन आये मुझे दिन के ये इश्क तो हुकन खुदा का है कुछ मागू वाक्त गुआ का है कुछ मागू वाक्त गुआ का है एक आश्रा मिछेरे हम मिलके उरबा दिन आये मुझे के उरबा दिन आये मुझे के उरबा दिन आये मुझे के लो देख लो अपने खून की दगाबाजी और बेहाई की नंगी तस्वीर को अपनी आँको देख लो चौदरी अपने चेरे पसारे जहां की लगी कालिक से अब भी तुम इंकार कर सकते हो अरे आज तक इस घर में लगी आग में अखेला जुलता रहा लेकिन अब अब तुम सब लिपारी हैं अब हराम मैं तुझे अब यह मैं आज इन दोनों कुछ जांत से मारड़ा लुगा नहीं सुल्तान अभी घर की बाद घर में है इसको मारने से सारी दुनिया में फैल जाएगी इस तो वैसे इस कनमुई की वज़े से हम किसी को सुरत दिखाने के लाइक नहीं रही और तू तो स्ब्सक्राइल स्वास्तों पिष्चा को सब्सक्राइब। अगर आज के बाद तुम मेरे इलाके में कहीं कि नजर आया, तो मैं तेरी बोटी-बोटी करके वही काड़ दूगा, समझा? अबा, मैं तुम्हारे पाउं पढ़ते हूं, किसे मेरा नसीब समझ कर कुबल कर ला। अबा, मर क्या तेरा अबबा, मुड़ा दिया तुन्हे उसे अपनी बेगहारी ती का कफ़ए। अपने अबा को दफ नकर दिया तुन्हे अपनी बचलनी की काग में। अगर इतनी परवात तो बेहाय करने से पहले जहर खाके कुद क्यों नहीं मर गई अब बोलो चाधरी किस किस से अपना मूँ चिपाते फिरोगे अब बोलो इस तरी लाड़ी बेटी नहीं तरी पगड़ी में लगा दाग है अब बताओ इसे जहर दे के माँ डालोगे या गली के साथ साथ ये मेरे खाबों की मौहत है मैं विल्कुल ठोट चुका हूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आता तुम लोग सोचो इसके साथ जा करना चाहिए कि अगर तुम ऐसे चुपी साथ के खड़ी रही तो यह मसला हाल नहीं होने वाला जरा सोचो कि कैसे इस लाड़ को ठिकाने लगाया जाए सैदा की मांके कई पैगाम आए थे लेकिन अब इसकी कर्दूते देकर कई वो भी मुखर ना जाए नहीं के कहर बढ़ाना में मर गए तेरी आमी पेहाया हात्म कर दिया सारे रिष्टे तुने आज इसकी बढ़कारी की खबर सैदे की यहां तक पहुंचने से पहले हमें इस तो फिर वो कौन है अरे बोल ना कौन है वो अमी तुम्ही मेरी कसम किसी को मत बताना वो तक था जारी के मौजूर चोधरी का सबसे छोटा बेटा रांचा है कि क्या बख रहे है तु हाँ आमी वो मेरी लिए चरवाहा बनके यहां रहता था कि यह बात तुने मुझे तो बता दे लेकिन और किसी के सामने अपनी जबान मत खोलना वर्ना यह लोग तुम दो लोगे टुकड़े करके डर्या में बहादेंगे मैं तो कहता हूं कि छोड़ा इस राया को चपू चला के वैसे भी यह बहुत आदमी ठैरे हुए हैं मेरे कार चलते हैं वहीं बैठकर फैसला करेंगे कि अगला कदम क्या उठाना है अभी मुझे कुछ नहीं सूच रहा है ऐसा लग रहा जैसे सब कुछ खातम हो गया और मिय किती हमेशा इसकी होई है लेकिं तुम होगे पहले चटके में टेरीट आगे बैठ गए चटका पहले ही जहिलना मुश्किल होता है लुटन उसके बाद तो आदत सी बढ़ जाती है और मिया बरदाश्ट की आदत ना डाल लेना कहीं नहीं लुटन इतनी आग ददक रही है म यही मेरी जलबाजी में मेरी ही नचला चाहे ले कुछ खा ले खाले ना मुरादिये यह तो अब उम्र भर का रोना है हाई मर जानिये यह तो तेरी चाववाली उम्र थी तो यह क्या रोग लगा बैठी ना खुद कहीं की रही ना हमें कहीं गर रगा अब हम ना जिंदों में हैं ना मरों में ऐसा मत कहें अभी तो तु मेरे रत्रक से वाकिव है वाकिव होती तो यह नौबत ही क्यों आने देती आज अपने ही घर में चोरों की तरह मुणा चुपाना पड़ता तेरे अबबा जो अकेले सारी दुनिया से लड़ने का मादा रखती है आज अधेरे में चर्म के मारे मूँ सर लपेटे पड़े है खाना तो दूर लाख कहने पर भी एक बूंद पानी नहीं पिया है नोने अब किस से कहें जाकर अपना खून दगा दे गया है हमें अपो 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 हां अपो अपने हम द्हरा रहने दे पुझाले में तेरी सूरत देखकर मुझे अपने आपर आउज जादा शरमात दीए नहीं अब्बू, नहीं, मैं तुम्हारी गुनिगार हूँ, तुम जो चाहो सजा देलो मुझे, मगर अपने साथ ये जात्ते मत करो, ये सब मेरे नसीब का पेर है, जिसमें मेरा सब कुछ उलत कर रहे गया है, तुम्हारी नासों की नमी से मेरे दुनिया डही जाएगी अब् मुझे मेरे वजूद को पस्त कर दिये मेरे हाँसले, हरे कोई मुझे से नजर मिला कर बात करने की इंमत नहीं करता था कभी, आज तुने मुझे किसे से नजर मिलाने के लाइक ही नहीं चोड़ा है, मेरा अपना खून, मेरा अपना खून ही मुझसे दगा करता रहा अपो, मैंने किसी से कोई दगा नहीं किया मेरे येकीन करो अपो येकीन करिश्टा खून के रिष्टे से बड़ा होता है खून के रिष्टे में सिर्फ जजबत की बंदिश होती है मगर येकिन के रिष्टे मेरा पस्ता है येकिन है तो रब है येकिन नहीं तो रब नहीं मेरा येकिन करो आपो मैं बेखुसूर हूँ मैं बेखुसूर हूँ मुझे बख्षता आपो मुझे बख्षता गली न छूटी यार की जोगी ले गए जोग जान गई फिर भी न गया ये इश्के दारोग ना जाने किस मिटी से बने है आशिक लोग जरते नहीं खुदा से भी ये पागल इनसान आशिक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा इमान अरे लोग महबत में दिल देते हैं मैं दूंगा जान आशिक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा इमान आशिक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा इमान सारी दुनिया छोड़के ओ सारी दुनिया छोड़के पकड़ा है तेरा हाथ चाहे निकले जनाजा चाहे निकले बारात जीना तेरे साथ है मरना तेरे साथ प्यार है शबनम का कतरा हर कतरे में तुफान आशिक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा इमान आशिक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा इमान हरे लोग मोहबत में दिल देते हैं मैं दूंगा चान आशिक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा इमान आशिक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा इमान आशिक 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 मेरा इमान इस गाओ की एक गली में रहती है जी हीर हीर के दैवाजे पे लिखी है राजे की तकदीर मैं हूँ पैदी हुटिन का इसक मेरी तंजीर रूह मेरी घाये हुए दिल है लहू लुहान आशेक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा एमान रोग महपत में दिल देते हैं मैं दूंगा जान आशेक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा एमान आशेक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा एमान प्यार में मैं कर जाओंगा मुश्किल से मुश्किल काम हीर बिना मैं जीऊंगा तो हो जाओंगा बजना सूली पे चड़ जाओंगा मैं लेकर हीर का नाम दुलियां लेकर देखे ले मेरा इम्तिहान आशेक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा एमान आशेक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा एमान लोग महपत में दिल देते हैं मैं तूंगा चान आशेक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा एमान आशेक मेरा नाम है तेरा इश्क मेरा एमान कि देखो चौजरी कोई जल्दबाजी वाली बात नहीं है कि आप लोग आपस में सलाम मश्वरा कर लो जैसे आप मेरे रिष्टेदार हैं वैसे ही रंगपुर वाले भी मेरे रिष्टेदार हैं बात अरसल यह है सैदे को कही रिष्टे आ रहे थे पर उसकी माने मुझसे कहा कि मैं हीर के रिष्टे के लिए उसके बेटे सैदे की आपसे सिफारश करूं उसमें सिफारश की क्या बात है आप हमारे बुज़ुर्ग हैं और रंगपुर वाले भी कोई गयर नहीं बेटी तो होती ही पराई अमानत है एक दिन तो उस अपने घर जाना ही है बहुत बड़ा घर मिल रहा है अपनी बेटी हीर को और फिर रिष्टा वो खुद मांग रहे हैं भाई आप लोगों को तो खुश होना चाहिए था लेकिन लग रहा है कि आप तो कुछ संजीदा होते जा रहे हैं चौदरी साथ मेरी बेटी मेरे लिए एक सरमाया है उसे किसी और को आपर जाने की बात इस तरह पहली बार उठाई दाई फिर सारी बात चीन मेरे लिए साकीकत नहीं बल्के एक इस्तासा है जिसका इंतनार हर बेटी दिलो dużo खुब मैं हूं चौदरी जी तेरी मौत तुझे यहां खीच कर लाई है आज तो यहां से जिन्दा नहीं लोटेगा यहां से चला जागा उस्ताख अपनी जान की सलाम सी चाता तो मकसद पाक हो तो मौत कुर्बानी बन जाया करती है चौदरी जी मेरा इश्क मेरा मकसद बन गया है ऐसी सेखड़ों जिन्गया कुर्बान कर दूँ मैं उस पर तुयां क्यों चिलाया यह लोग तुझे मार डालेंगे जले whoever और पलने वालरी तोरbank नहीं तुब कर नहीं तो कौन हो त Palm में कोई नहीं ना यह यहां से पेद जों तक्दिर के वास्ते हं समंझे कि मैं अपने मंजिल के इतने गरीब आकर पीछे लोटने से तो तेरे दर पर आई मौत कहीं बैता हुए हराम साथे इससे पहले कि मैं तेरी जबान हमेशा के लिए खामुश कर दूँ बोल तो किसका तो कम है कि बोलता क्यों नहीं कौन है तूँ मैं तक हजारे के मौझ चोधरी का बेटा तीदू तो मौझ ने हमसे इंतकाम लेने का ये तरीका ढूंदा है लेकर हमें नीचा दिखाने के मन्सुबे के जवाब में हम उसके बेड़े का सब्सक्राइब अज़ा तो कव कर चुका है इसे मारने से फाइदा हर्जा चोधरी यह मेरे दुश्मन का बेटा है मैं जब कर दूँ आप होश में आओ जैसे मुझे तेरा बेटा सुल्तान अजीज है वैसे ही माजू का बेटा होने के नाते ये भी मेरे जीते जी तू इसे कत्र नहीं कर सक होशा है अगर तूने इसा कतल करना है तो पहले मुझे कतल कर कलम कर दे मेरी गर्दन तुख्रश चुक्रश कर दे मेरे अब तुमुचे ही मार्दा रभा रभ किवाससे बात और ना पढ़ाऊ यारभ यारब यारभ ये कैसा इन सा काम है तेना दुश्मन खोद मर के वी कर लोगों में जड़ लगाकर मुझे ही निज़ा दिखा गया और मैं आपकी नजर में अगर मेरा मोजू चोधरी का बेटा होना चर्म है तो मैं सजा के लिए तयार हूं बनक़ान मेरा इमान जानता है कि हमारी दुष्मनी अबा की मौत के साथ ही खतं हो गए अब जब दुष्मनी नहीं रहा तो दुष्मनी कैसी पिर अगर आपको लगता है कि मेरा कतल आप पर वाजब है तो मैं है अशर हो अब यकालग पर रहें खाओ तुम्हारी हाँ या ना में मेरे जिन्दीगा और मौत अटकी हुई है मैं तुम्हारे पाउं पढ़ती हो अबो मुझे अपनी राजमन्दी के भी देदा अबो चौधरी जहां नफ्रत और गरूर की हद खत्म होती है वहीं से महबत की हद शुरू होती है इंतकाम की आग को बुझाने के लिए किसी के खून की नहीं जजबात के सैलाव की जूरूत पड़ती है बहादे अपनी नफ्रत के सारे जहर को इन मासूमों के आंसुओं के साथ मैं मासूम बच्चों की पाक मापबत की खादेर अपनी पगड़ी तेरे कदमों में रखता हुचा जाए जब तक वो खुच चलकर हमारे या नहीं आते मेरी आ या ना का कोई मतलब नहीं को अकर हर चीज़ा कोई कैदा होता है हर चीज़ा कोई कादा होता है अब कर दो का ने बच्चों है खुदा तुम्हारा निकरपान हो कि इस अ हुआ है तुछ पर भर गई तेरी गहरत और उसके साथ मार दिया तुने मुझे भी जीते जी जिन दुश्मनों ने सिर्फ मुझे नहीं बल की सारे गाउं को जलील करने की कोशिश की उनकी साथ रिष्टा जोड़ने चले हो तुम अरे मेरी स्टांग की तरफ देखो यह उन्ह और ना क्या है तुम्हारी खातिर नाकारा हो जाने का मातम मैं आज तक मना रहा हूं और इसी घम को जिन्दी की बरबांग पीपी कर भुला रहा हूं इसी वज़ए से आज तक मेरा घर नहीं बसा और तुम दुश्मनों का घर बसा रहे हैं एक बात अची तरह से सुन लोग सारा गाह उन कमीनों के खिलाफ है एक तुम ना सही सारी बिराद्री तो मेरे साथ है वो अगर इस गाह में बरात लेकर आए तो वापस जिन्दा रही जाएंगे जिन्दा बचके आ गया तू यहीं खनीमत है इसके बाद भी अगर तुझे उनकी नियत पर शक नहीं है तो यह तेरी बेवकुफी है चूचक चोधरी को उनकी बेटी की महपत और आदम चोधरी ने बिलकुल बदल दिया है देख रहा हूं मैं तेरी ये चोटे इसी बात का सबूत है मेरी नजर दोका नहीं खा सकती मैंने खुद अपनी आँखों से उस आदमी को पिकलते वे देखा है तो अगर तू दुश्मनों के घर से यूं बचकर नाय होता तो शायद हम लोग तुझे कभी माफ ना करते ये गिले शिक्वे मेरे चोट का हिसाब देना होगा खुदा के लिए अपने इंतकाम को मेरी मौहपत मत उल्जाओ मेरी हीर मेरे इंतजार में अपनी सांसे घिन घिन कर जाने कैसे एक एक दिन सदियों के तरह घुजार रहोगी रहोगी रब ने बनाया तुझे मेरे लिए मुझे तेरे लिए तेरे लिए एक दोना पे गोट प्रेत ये दिन पर आया तेरा मेरे लिए मेरा तेरे लिए रब ने बनाया मुझे मेरे लिए मुझे तेरे लिए रब ने बनाया तेरे लिए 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 अज आदा वर्जे चोधरी साथ आदा वर्जे आदा वर्जे आदा वर्जे आदा आदा अज़ा कि अरे भाई कोई पानी वानी लेकर आओ तूचक चौदरी तुम्हारी बुजदली और बैगैरती के हम कद्र करते हैं तुम्हारी बेडी ने भी ये बैहायाई शैतुम्ही से विरास्त में पाई है जो लड़की अपने बाप को धोका दे सकती है वह हमें कहां बक्षेंगी इतनी दुश्मनी के बावजूद तुम्हें ये कैसे सोच लिया कि तुम्हारी बेटी से हम अपने भाय का रिष्टा कर लेंगे तुम्हारे खांडान से रिष्टा तो दोर हम ठूकना भी पसंद नहीं करते हैं लानत के साथ तुम्हारे दुश्मन के बेटे अपन क्या हुआ है मेरे लिए वह भूकुमे चोजरी साहब तेरी जगह अगर मौचुका कोई बेटा आता ना तो इस खत की तरह मैं उसे चीर फाड़ देता जब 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 यहांसे इस से पहले कि मैं तरह खून कर दो दबाव दे यहांसे नहीं यह जूट है इस खत के पेचे किसी के चान लगती है वो जरूर आएगा अपनी खून के रिष्टे भी तोड़के आएगा अबबो को समझाओ आमी इतने जल्दी कोई फैसला ना करें अरे फैसला करने के लिए तुने मुझे अब छोड़ा ही कहा है है स्रिटेरी मुझे रहत जिन्दा रखने के लिए मैंने अपनी खुद्धानी को अंदर वह स्मया टाला MARK घीमानी जानता वह कुवार आपा अज आज कसी खर कर दीकल新झ कर दे करी दे चेलाता कर दो आखर देता कि जाना जांसेटा कुदरुआ महीं करें मात देखकर चला गया वह दुखकर चला गया मिले मूँपर दुखकर चला गया वह तेरा बाप होने किसा दापको तरह हो मैं आओ अबबा मेरे अच्छे अबबा ये कुदरत हमरा को इम्तिहान ले रही है तो मेरे थोड़ा साथ और देदो इस खत को बिजबाने में ज़रूर किसी की कोई चाल लगते हैं वो भी मेरी तरह अपने भायूं को मना लएगा बस हमें थोड़ी और हमें थोड़ी और मोहनत देदो हीर के अबबा जहां इतना बड़ा कदम उठाया है थोड़ी दिर रहा और देखें किस मूझ से और राह देखू किस मूझ से और मुराद कहें दो सारी बिरादवी को खाता घूम रहा है कल सब को इकठा करके यहां ले आएगा तो मैं क्या जवाब दूंगा मैं क्या के बराबर होता है आप बिल्कुल सही फर्मा रहे हैं हुजूर मेरे लाइक और कोई खिदमत हो तो बताइए जरूरत पड़ी तो दुबारा याद करूँगा अभी तु पिछले रास्ते से चला जा एक बात का खयाल रखना जब तक मैं न बुलाओं इस काउं के आसपास बेहतर हुजूर अब तो गरम लोहे को बेरादरी के हथोड़े की चोट की सक्त सरूरत है यहाद चौदरी एक तरफ तुम्हारी वो पागल लड़की और दूसरी तरफ पुष्टों से चली आ रही तखता जा रही के साथ दुश्मनी अब बो चौदरी तुम अपनी लड़ मैं जो इस बात के अंधेरे में इस तरह से घर गया हूं कि मेरे पास कोई जवाब नहीं अफसोस की बात तो यह है कि मेरे घर में लगी आपको बुझाने वाले मेरे अपने ही तमाशाही निकले अलो और सुनो अब हम तमाशाही हो गए यह क्यों नहीं कहते चौदरी कि तु हमें बुलाया है तो हमें ही बात करने दो हां तो चौदरी अब बताओ तुम हमारी तरफ हो या अपनी बेटी की तरफ या रब आज किस चौदर पर लाग खड़ा कर दिया है तुने मुझे जहां एक तरफ तो मेरी पतकिसमत बेटी जोली फैलाए खड़ी है तो दूसरी तरफ मेरा बदमक्स भाई अभी वफदारी का हिसाब मांग रहा है एक तरफ विरादरी है तो दूसरी तरफ शरियत है मै इस चौराय पर बिरकुल अकेला पड़ गया हूं मेरे मालिक नहीं अब इस चौराय पर तुम अकेले नहीं मैं भी तुम्हारे साथ हूँ फर्क सिर्फ इतना है कि मुझे अपना रास्ता मालम है छोड़ दो मुझे तो अंदर ताना मोरा दे मेरा कुछ तो लिया हाद कर ते कडि उस को दरिया में डूबो कर मार दिया गया था इननी कर्दूतों की वजह से सहसी को रेगिस्तान में भून दिया गया था अपनों से बगावत करने वाली आउलाद के साथ सद्लियों से जो होता आया है उससे कुछ सभक्सीक और ना तेरा भी वही अंजाम होगा इसी बात को तो रोना है कासिजी आप लोगों की रोहों में जंग लग चुका है आप जिस ससी आर सोनी को आप जेसे समाझ के ठीके दारों ने अपने नाफरत के आग में जhouंग दिया था आज उसी सस्या और सोनी की महबद के गेत काते हो, उन पर बेते क्याहर के कहानिया सुनाते हो, और अब आप लोग मुझे भी उसे आग में जौन देना चाते हो नादान लड़की, बागी उलाद को तो खुदा भी माफ नहीं करता, तेरा ये गुरूर और तेरी जिद तेरी जान लेकर छोड़ेगी, अरे बत नसीब होश कर, ये सोनी जैसी जिन्दगी नसीब से ही मिला करती है आपके नसीहत लेनी से पहले, मैं बिरादरी के हरठे के दर से पूछना चाहती हूँ, कि वो कौँ सा इस आदमी है, जिसके कभी न कभी कोई हीर नहीं रही, जिसको उसने चीबर के चाहाने, मैं इस बुजदुलों के शहर में एलान करती हूँ, कि मैंने मुहबत की है, कोई पाप नहीं किया, मैं गयात, बच्जात, मैं तुझे जिनता तफना दूगा, चोड़ दो मुझे, चोड़ दो, जिस जमीर पर बीटी का यह हाल होगा, वहां रपका कहर बरफेगा, रप्त में कभी माम नहीं करेगा, कभी माम नहीं करेगा, चोड़ दा मजे, तौबा, पानी सर से गुजर चुका है, इससे पहले कि ये दुफान ने इस घर के साथ-साथ उन्हें गाउं पे कहठा दे, चोड़ी फॉरन इसका निकाह करदा, मगर किस के साथ, सैदे के साथ, उससे बेतर घर इस गाउं में शाधी किजी को मिल सकता है, इधर हमने हां की और उधर तो बाराथ लेकर आए, जा रब, मुझे माफ करते, शायद इसे में हम सब की भलाई है, ठीक है काई तो ठीक है, मुझे मन्सूर है, तीदोफ, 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 ओए उन दगाबाजों का नमक खाखा के तेरी मत मारी गई है, जो तो दुश्मन की बेटी के अभी तक तो उन कमीनों की तीवी चोटों के निशान भी पाकी है, और तो फिर वापस मुझे मुझे जाने चाहे, मुझे मुझे तो शायद वापस हागी हो, वहां मेरी जिन्गी मेरी राह देख रही होगी, उसके बगार जिन्दा रहना, मेरे लिए मौत से भी बत्तर अब मैं और इंतजार नहीं कर सकता, खुदा जाने, उस पर वाँ क्या गुजर रही होगी, देदो ये बारात नहीं किसी की मईयत में शामिल होने वारे लोगों का जमगट लग रहा है मुझे जहां काजी बिक्या हो, वहां मईयत ही निकल ली हुई ना बेडा घरखोस मुए कैदो का, ये सब कर्टूत उसी की है, मुझे तो सबकी मिली भगत लगती है परना निकाह पढ़ते वक्त हमें हीर के पास ना बैटने दिया होता बैटने कैसे देती, जबरदस्ती हां करवाती देए इस शर्म जो आती होगी उन्हे मुझे नहीं लगता वो इतनी आसानी से हां करेगी क्यों करो हां मैं, क्यूंकि तुम चाहते हो, विरादरी चाहती है ये लोग चाहते है ये निकाह मेरा है, हां या ना कहने का हग सिर्फ मुझे है जामीन कर करते हूँ कमसाते, मैं तेरी जबान खेच लूगा तुहा करती है ये नहीं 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 मुझे माह डालो जहर देदो मगर मेरी मुझे में जहर मत खोलो मुझे दिल की बेलगाम खाइशों का नतीजा जबान खून से उठे जोश का एक उबाल शरियत के खिलाफ बगावत का सीधा एलान अब ये तेरा जाती मामला नहीं है शरियत से बेयद्बी सारी विरादरी की खुली आम बेजती है जिसकी सजा से तुझे कोई नहीं बचा सकता मुझे दुनिया की हर सजा मनजूर है मगर अपने रांचे से चुदा होना बिलकुल मनजूर नहीं हम तुझे जिन्दा गड़वा देंगे मनजूर है हम तुझे पागल कुतों से नुचूएंगे मनजूर है हम तुझे अंगारों की सेट पर रिटवाएंगे मनजूर है तुझे दोजक की आग में चलाएंगे मनजूर है हम तुझे मुझे सब मन्सूर है, वो सब सजाएं भी मन्सूर है जो तुझे याद नहीं, मगर खेड़ों के साथ जाना मन्सूर नहीं लड़की, तुने अभी तक शरीरत के कोड़ों की मार नहीं देखी अरे दो जहां के अंदों, मैं तुम्हें अपनी मुहबत के सच कायना के से दिखाओं। तुम्हें यह जहां की पड़ी है, और मुझे किसी और जहां की, कसर तुमने भी नहीं उठा रखी, और बस में मेरे भी नहीं बंकर बक्वास, अब यह बारात यहां से यू नहीं जाएगी, दोली में तू जाएगी, या तेरी लाश ही जाएगी, मैं नहीं जाओंगी, सुर्दान अपने अब्बा को बला, यह बेहायत हमें कहीं कहीं नहीं छोड़ेगी, यारब, यह कैसी गुस्ताख लड़ी है, मेरा इश्क मेरी शरियत है, मेरा मजभ है, हर मजब के बनियाद महपत है, और महपत से बढ़ा कोई मजभ नहीं, ऐसी महपत जो खुदा से नहा हो, वो बाप है लड़की, महपत तो वो शेह काजे ही, जो इनसान को भी खुदा बना दीती है, मेरा रांचा मेरा खुदा बन कि मुझे उसकी इबादत करने दो मेरी इबादत में दखल देने वाला हर शक्त मेरी नजर में काफिर है तो जहां की लानत तुछ पर तुने हमें काफिर कहा कहा है कहा है चौदरी तब यह ठीक नहीं थी बैटी की शायद इसलिए देर हो रही है आप अपनी जेगे सही होंगे है चौदरी जी मगर इंतजार की भी हद हुआ करती है मुझे तो मेरा निकाह मजाक मनता नजर आ रहा है मा बेटा ऐसा मत कहो देखो चौदरी अब हम ज्यादा दिरबरदाश्ट नहीं कर सकते चाहे हमको बारात वापस ले जानी पड़े चौदरी ऐसा मत ढाना नाना अब मैं अधिया है मुझे तो आसार अच्छे नजर नहीं आ रहे है अगर ऐसी वैसी कोई बात हो गई तो जाते जाते हम इन कमीनों को भी किसी लाइक नहीं छोड़ेंगे अबो मेरे अच्छे अबो मुझे बचालो तुमारे सवा मेरा कोई नहीं है मुझे बचालो मैं सो खुद को बचाने क्ली तेरे आगे छोली फेला नहीं आया था मेरी पच्छडी अपनी हां मुझे खैर समझकर दे दे अबो दूँ अबो अबो नहीं आप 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 जैरे तरप ख़ड़ा अब भिखारी है आप मैं अपनी पगड़ी तेरह कर्णों मेरा कांव इंडियों मर्जी है अब ज़ोगों तो इसे टोकर मार दे मुझे जिन्दा रहने के मौलत वक्षते है नहीं अपूर आज पर डोल ही ना उती तो स्कारी भारात मेरे जनाज़े में शामिल होगी अपाप कैका अपाप कर दो अपाप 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 काजी अपदेश अप्धिर मत करो बाप की पगड़ी वापस उसके सर पर रखने का मतलब इसकी हाँ समझो तुम भार जाकर इसकी हाँ का एलान कर दो वरना खेड़े चले जाएंगे अगर मगर का वक्त नहीं है अगर आज निकाह नहीं हुआ तो कल तुम्हारी कौन मानेगा चली करो बगर कोई गवात हो चाहि मुबारखो मुबारखो उसने अपनी खुशी से हाँ कह दी कि अब कर दो कि मेरे रब्बाब क्यामत का मंसर भी से कंडरावना होगा उसमें छूटकारी के उम्मीद तो होती है यहां तो गैका खावी खावी चाहरों तरफ कि अब आज जी भर के जाने फिर कभी कले लग के रोने का मौका मिले न मिले उससे कहना मेरा निकाह नहीं फाथ्या भड़ा गया जनाजरे के खेड़े वही अपनी कपर में में उसके रहा देखोगी मुबारक वामी अपने दूद में लगा दाग तो तुने आज धूलिया मगर तेरे रूप पर लगा मेरी मुखबत की खून का दाग कभी नहीं धूलेगा बले ही तुछ जिन्दगी बराजू बहा कर देख लेना शेरियत बेच कर गला लिखाने वाली नीच कयामत के रोज तुझे अपनी इस नीचता का हिसाब दिन होगा अगर तो कहीं है तो मेरी मुखबत के सच का आइना दिखाए से था कि इसे पता चले किसकी शकली नहीं नियत भी किती गिनोनी है वा वीरा वाही तो सद्यों से बहन की इपासत की मिसाल रहा है आज़तों ने उससे भी चुटला दिया अपो एक दिन तुमने मेरी खुशी के लिए अपने खून के गून पीकर रांजे से मेरे रिष्टे के खामी भरी थी आज मैंने तुम्हारी खुशी के लिए अपनी मुहबत के खून का घूंड बरके खामोशी का कफन ओड लिया किसी जहां में हमारा हिसाब किताब बराबर हो गया अल्विदा कंछत के खुम्हां हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु कि अधिए जाइए तब तक तक क्यों ग्याओं सब खेरियत तो है ना ही कैसी है कभी मिली मिली नहीं और कभी मिलेगी नहीं तुम तो लोटकर आए नहीं और वो कैदो जाल बशाता रहा है खेड़े आगा है अब राद लेकर डोली उठ चुकी होगी अब तक तो क्या अब आए हो तुम जब सब कुछ खत्म हो गया मगर वो है कहां वो बोल गई है उसका निका नहीं पात्याप पड़ा गया है चनासा ले गई खेड़े वह वहीं कपर में तुम्हार अंतजार करेगी झावार वहीं करेगी खेड़े आए है तुमा है ख में है उसका प्सका जाए है खिवेग्द भागा जाहार अखिएवे ज़ी जाए वप्ज़ रादाए है वहार जए हैं अज़्वण। कि मेरे खुदा के परिश्टों आग से भरे अपने इलाई तर्याओं को लड़नों सारी खलकत को अपनी इलाई लबनों से छुलसो जड़े जड़े पर अंधेरों के पार जिराओ रोष्णी को हमेशे क्लिए दफन कर दो आस्मान को भार कर उचके चीठरे कर दो धर्ती की फाके करके दोज़त के चुलों मैं छोग दो खना से अपनी लंगी बाहे लड़काओ और मुझे अपने नुरानी वजूद में बना दे दो में बिखर चलाओं मुझे समेठ लो मैं बना हो गया हूँ मेरी खाक को अपने कदमों में जगा दे दो अपने कदमों में जगा दे दो अपने कदमों में जगा दे दो तेरी खुबसूरती के जितने चर्चे सुने थे उससे भी कहीं ज्यादा तेरी बदकारी मशूर हो गई है अपने उस नौकर यार के साथ तुने क्या क्या गुल खिलाए हैं सब सुन लिया था मैंने लोगों स मगर फिर भी तेरी काली कर्टूतों को चांद में लगा दाख समझ कर मैंने यह जहर का गूर भर लिया पर अब तेरी इस बेहयाई से तो यू लगता है जैसे कि मैं कोई कंजरी ब्याह लाया हूं कंजरी हूं तो नहीं तुम बना बना ही दो मर्द हो औरत की तुम्हारे सामने क्या बिजात हिमत करो लूट लो पराई अमानत को और बना दो मुझे खंजरी ओफ ये पकवास बनकर ये तक्रीर तु अपने दोगले माबाद को सुनाती उस कमीने काजे के आगेस का रोना रोती मिरा किसी से इश किया तो तूने कंड़ा रिष्टाज शोड़ा तो तेरे माबाप निका पड़ा तो काजी ने लिखा पड़े की ये वर्वसार्थ के मैंने कुछ आ नहीं चली मैंने किसी का हक नहीं लूटा तो मिने सब के लिए कुसूर वार महीं क्यों तुमने सब कुछ जानते हुए अभी मुझसे निखा करना चाहा अगर तुम ही इंकार कर देते तो शायद ये नौबत ही नाती तुमने अपना तो सोच लिया मगर हमारा नहीं सोचा देखो हमारा इश्क रभी फर्मान है हमें चुदा करके रब की रजा मत तोड़ो मैं तुम्हारे हाथ जोड़ते हूं मुझे मेरे रांची को सौप दो कैसे सौप दो सारी बिरादरी में अपनी नाक कटवा दो अपने खांदान की मिट्टी बलीद कर लो वही रिष्टेदार यार दोस्त बहन भाई जिनोंने मेरी शादी में भंगड़े डाले थे मेरी मर्दानगी पर शक करेंगे सारा गाउं मेरा मजाक उड़ाएगा मुझ अब कुछ नहीं हो सकता भूल जाओ से इसे भी उसी रब की रजा मांद इस तरह से जंदा रहने का फैसला एक समझाओता होगा तुम से शादी करने का मेरा फैसला भी एक समझाओता ही था और अगर जरूवत पड़ी तो शायद मैं कोई और समझाओता भी कर लूँ मगर खावन तुम्हें मुझे ही मानना पड़ेगा मेरी बदनसीबी यह है कि तुम दोनों की मुहबद दो तरफा रही और मेरी चाहत एक तरफा थी वरना किसी और की जूठन बटोरने का होसला मै कभी न समेख पाता मादने भाबी ने भाबी वावी क्या हुआ है हाँ कही सब थीख तहना भाबी पसंद नहीं आया क्या कि मुझे तो यह जहान यह रास नहीं आया मेरी लिए तो अब मातम भी मातम है तुझा, तुझा के खुशे की गीत का बहुत गाली ही खुशे की गीत तुम बताओ बात क्या है सैदा कुछ उल्टा सिधा बोला क्या जब मेरे नसीब नहीं इतना उल्टा रुख ले लिया तो किसी के उल्टा सिधा बोलने या ना बोलने से कुछ फ़र्पने पड़ता खलत सही, सब कुछ अभी एक सा लगने लगा है कहीं ऐसा तो नहीं, कि तुम दिल किसी और को दे आई हो और डोली तुमारी कोई और उठाला आया है देखो बावी, कई बार घू पंदेरे में टिम टिमाता हुआ एक छोटा सा जुगनु भी सही रास्ता दिखा जाता है अरी ये सहती कहा चली गई? कहीं अपने मुराद के साथ तो नहीं भाग गई ये, ये मुराद कौन है? मुराद? कौन मुराद? अपना मुराद छुपाती हो, और मेरे के सुराद ढूंड रही हो भावी, क्या तुम, तुम भी मेरी तरह किसी के इश्क में? नहीं, भावी, नहीं, होसला रख रब जाने, तेरी नाव उम्मीदियों के अधेरे में शायद नहीं वो जुगनु बनके तुम भी कोई रास्ता दिखा दो बस तु रब से अपने उसकी खैर माँ मेरी तो हर सांस उसकी खैर मलने और रहा देखने के लिए अटकी है रब उसका रहबर बने खत्म आखिर ये महबत का पताना हो गया हीर की डॉली गई राजा दिवाना हो गया दुनिया ने मेरा सब कुछ चीना नहीं जीना मुझे मर जाना है मिल गया वदा भी दुनिया से बस ये शिकवा कर जाना है नहीं जीना मुझे मर जाना है मुझे मर जान जाना है मुझे मर जान जाना हो गया में आज मिला देता, मैं सूर्ज चांद सिपारों को में आज मिला देता, ये मेरे बसने होता तो दुनिया को आग लगा देता, इतनी बेदर्द ये दुनिया है ऐसा बेदर्द जमाना है, नहीं जीना मुझे मर जाना है दुनिया ने मेरा, सब कुछ जीना नहीं जीना, मुझे मर जाना है सजदे तो करूँगा, मैं तुछ ग्राइब जाना है पर कोई दुआ नहीं मांधूंगा सजदे तो करूँगा, मैं तुछ को पर कोई दुआ नहीं मांधूंगा बस आज के बाद में कुछ तुछ से एए मेरे खुदा नहीं मांधूंगा दर्दा मन यार का छूट गया अब मेरा कौन ठिकाना है नहीं जीना मुझे मर जाना है दुनिया ने मेरा सब कुछ चीना नहीं जीना मुझे मर जाना है मिल गया खुदा भी दुनिया के बस ये शिकवा कर जाना है नहीं जीना मुझे मर जाना है नहीं जीना मुझे मर जाना है नहीं जीना मुझे मर जाना है बच्चा, कौन हो तुम? क्या कर्ष्ट है तुम्हे? मुझसे मेरा रब छिन गया है बाबा मेरा खुदा खो गया है जिसका रब गुम जाएसे शक्स को देखा है अपने नहीं देखा तुम मुझे देख लीजिए नहीं बच्चा रब अपने चाहने वालों की दृष्टी से कभी होजल नहीं होता बलके महंदी के रंग की तरह चाहने वालों में समाया रहता है उसके नजर नानिकार्त है चाहने वाले की चाहत में कहीं कोई खोट है मेरी चाहत में कोई खोट नहीं है वो मेरे भीतर रहकर भी मुझसे बहुत दूर है कि किसी गयर के कभजे में मेरी पहुंच से परे मैं अपने नसीब की टेहनी से तूटा हुआ एक जर्थ पता हूं बाबा फिर वहीं जुड़ने का जनून शायद मुझे यहां तक खीच लाया है उसके बगार मेरी पहचान तक खोच चुकी है मुझे एक नहीं पहचान चाहिए बाबा ऐसी पहचान कि उसके लाव मुझे और कोई ना पहचान सके मैं उसे आवाज दू तो सिर्फ उसी को सुना ही थे तेरी इन बातों के पीछे चुपा हुआ रहस्य किसी और रब की और इशारा कर रहा है बचा तरिक ठहर हम अभी तेरी विरक्ति और निराशा के लिए उत्तरदाई वास्तरिक्ता की और प्रकाश चालते हैं मेरी दुआ में कोई कमी है क्या तेरे सुनने में भरक है मुझे कुछ तो बता क्या तू भी बतर क्या रबपा मैं किस तरह से सजदा करू किस से दुआ करू कि तुझे ना सही अपने राचे का तु सुना ही दू कि सांसारिक मोहमाया आत्मा को खोकला कर देती है बच्चा अपने बैरागी मन को सच्छे रब की ओर लगा तुझे शांती मिलेगी मेरा मन तो मेरी हीर के साथ है बाबा पहुचना तो मुझे भी उस रब तक है लेकिन मेरा रास्ता मेरी हीर से होकर जाता है वो मेरे लिए रब तक पहुचने वाली सीडी का पहला पैदान है खुदा की दर का पहला मोड है और अला पाक के नाम का पहला हर्फ है वो ना मेली तो मुझे रब का क्या करना है आपको तो अल्ला ने अपनी रह्मत से नवाज़ा है भाबा। आप अपनी रह्मत से मुझे नवाजु दो मुझे नवाज दो बाबा। हौज रख भाबी। रभी उन्ही की मदद करता है। जो अपनी मदद आप करना जानते है। फिर तक दीर कब करवट बदले किसे पता अब मैंने कहां सोचा था कि आज ही मुझे मेरे मुराद का पैगाम आ जाएगा हाँ दरसल मैं यही कहने आई थी कि आज मेरे निजात का वाक्त आ गया है अब हम दोनों को बिचरना होगा काश तुम्हारा रांजा भी आगया होता तो हम दोनों यहां से एक साथ निकल जाती है मुभारक हो तेरे जाने की बास सुनकर जितनी खुशी हो रही है उसे कहीं जाधा अपने आखेले ने का खम मेरे उम्मेद का ये जुगन भी चिंचलाया मुस्से मुझे भी कोई रासा दिखा कोई ऐसी जगा सुचा जहां कड़ी होकर मैं अपने रांजी को पकारूं ए रांजा तु कहा ने गया कहा को गया तरी रात अक तक मैं हार चली रांजना मैं हार चली रांजना हाँ मेरे ठात आक तरसे खिखा के लगलसार, ये रांजना जाला चलीकद Kणा तरसे अकमम आप ये खिरह मैं आला फमना हांजना आग हवा मिटे और पानी सारे दुनिया सद्यों पुराने दुनिया में क्या सबसे बुराना लोग कहें पथर का जमाना उसे पुराना प्यार हमारा आगा सकत्स आगा आगा आजाओ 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 आजा दिल ने तुझे को पुकारा आजा दिल ने तुझे को पुकारा आजा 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 कि अलग निरंजन कि यह अलग कहीं और जाके जगा अच्छा खासा हटा-कटा है कहीं मेहनत मजदूरी करके क्यों नहीं ग्यादा इस तरह से भीक मांगते हुए शर्म नहीं आती तुझे मैं भीक मांगने नहीं आया हूं मैं तो अपना हक लेने आया हूं तरह दिमाग तो नह होपसे ता अग्यों ना ज्याता हूं हम यह सारा कसूर गइंन हो वाले का दोहें पता ने कूं हमारे न सीब में लिखेर रिजळत को सारे जहां में भीखेरता रहा है अब हम उशी के विखेरे दाने दाने को एकटा करते पर अैंiscal कि तुमारे घर के जाने किस कौने में पड किस नग किस दाने पर मेरा नाम लिखा हूआ है वहीय ले जाओंगा तुम्हारा कुछ नहीं चीह यह अगर उसमें इतना यकीन है तो उसी से क्यों नहीं मांगता यहां क्यों जोली फैलाए ख़ड़ा यह भी तो पिर उसी की रजा समझ कर यहां से डफा हो जा ना मेरा उसमें यकीन है ना उसकी रखा में बहुत बेजार हो खुद से भी और जिंदगी से भी यूही तो किसी का रब से यकीन नहीं उठ जाता है इश्क की आग में दहगतावा शोला व्यालाए हो घर जलाओगे अब भी समल जाओ वरना जल के राख हो जाओगे अच्छा तो कमीने गाउवालों ने तुम्हें भी ये पाट पढ़ा दिया मगर उनसे कह देना कि अगर सुबा तक मैंने उस इश्क की आग में दहखते हुए शोले को सर्द स्याह कोईले में तबदील ना कर दिया तो मेरा नाम भी सैदा नहीं अब ये खैरात लो और यहां से तबआ हो जाओ ऐसंधि यह लो बाबा ये जोगी उस घर से कभी खैरात नहीं लेता जिस घर में किसी की छोली पहले से खाली हो कि इस घर के जर्रे में किसके आंसू ज़जब कोने कोने में किस कि सिस्किया कई यह इसकी आग में डेखता हुआ है इसकी आच यहां तक आरही है कि अब यहाई नहीं डेर्ये मैं भी आई भाबी बहुत बॉज्वेश्व के लए आव यह मेरी भावी है, बहुत नाउमीद हो चलिए, इसे कुछ बताईए इसकी नाउमीदी की पीछे एक लंबी कहानी है इसने एश्ट तुकिया लेकिन उससे परवान नहीं चलिए साथ चीने मरने के वादे करके, कसमे खाके, उसे रोता बिलगता पीछे छोड़ाईए तेरे हिज्र में सब को छोड़कर मैं जोगी होकिया हूं हीरे मेरे रांचना, मेरे रांचना रांचना, तेरे बगर मेरे जिंदेगे एक बुत्त हुआ और ये जहान दो सब खरांचना पर उसके आग में मुझसे भी जादा तू छुलत गया अब मुझे यहां से ले चलो अब मुझे यहां से ले चलो, रांचना अब मुझे यहां से ले चलो प्रेपी कहां रहे गई तु अम्मी आ रही है आई अम्मी तुम काले भाग में हमारा इंतिजार करना मैं इसे लेकर वाही आऊँगी आउ पापी चलो चलो पापी चलो पापी आई अम्मी मैं वारी जहां आज पहले बार बहु के चहरे पर मुस्कुराइट देख रही हैं रभा तिरा लाख लाख शुकर है अम्मी शुकर तो जोगी का मनाओ जिसके फूप मारते ही भावी की मुस्कुराइट लोटाए वगर उसने कहा है कि आज पूनम का चान निकलने से पहले अग भावी की मुस्कुराट हमेशा में शकले बरकरा रहेगे अगर ऐसा करने से हमारे घर की खुशाली वापस हा सकती है तो हमें और के चाहिए तुम लोग और शाम को ही चली जाओ का चाहिए प्षीन के तुम लिए बाभ Amaच्निक के खुच्च के घर को करने से अगरे कोईए यह कौन है यह आर्शिक हमारी तरह सुभान अल्ला हम लोग चले जड़ा ठेरो ही अब तुम लोग देर ना करो चल से चल जितनी भी दूर हो सकी निकल जाओ नहीं तुछ सेदा हमें से किसी को भी जिन्ता नहीं चोड़ेगा मेरी मांजी किसी यह रात में मुझे मेरा रास्ता दिखाने वाली मेरे चुक्नू तेरा ये कर्ज मैं कभी नहीं उतार पाऊंगी, कभी नहीं खुद हाफिस खुद हाफिस और अचाए नयूरा भी तृ मिली तृ… नहीं? नहीं! तृ मिलीर। नहीं! तृ मिली दो! एंजाएएजर! नहीं! तृ मैं तुप्रे! कि अग्राइब तुम लोग में से कौन से और कौन गलत इसका फैसला जहां नहीं हमारे महराज के दर्बार में होगा तो एक तरफ निकाह है और दूसरी तरफ इश्क यानि एक तरफ शरियत है और दूसरी तरफ बगावत एक तरफ मसला दुनियावी है और एक तरफ रूहनी बात काफी हद तक साफ हो जाती है लेकिन फिर भी हमारे फैसला सुनाने से पहले अगर आप लोग अपनी तसली के लिए इस मसले पर और रश्नी डालना चाहें तो आपको इजाज़त है बादशा सलामत या अदमी फकीर के भेस में शैतान है फकीरी अद उचाएगा उची आवाज में शोर मचाकर जूट को सच और सच को जूट साबित नहीं किया जा सकता सैदा सच सच और जूट जूट फरक सिर्फ इतना है महाराज कि हमारे इश्ग का सच किसी से बरदाश नहीं हुआ और इसके निगा का जूट शरीयत के अंदेरे का साहरा और यूट अगर आज मेरो और हीर का भाग जाना गुनाह है तो हम दोनों की प्यार के बारे में जानते हो एभी इसका हीर को लाना गुनाह नहीं था बने नुमिस दुनिया में हर वो बात गुनाह समझे जाती है महाराज चुई के रिभायतों के कि खिलाफ मैं पूछता हूं क्यों नहीं मिल सकते दो दिल दो जिसम दो जहां अपनी मर्जी से अपनी खुशी से अपनी बसंद से क्यों जरूरी है शरीयत की बाढ़ विरादरी की मंजूरी और काजी का ठपा क्यों मैं बताता हूं बर्खुरदार आलमपना का इकबाल बुलंद हो मैं ही वो काजी हूँ आलमपना जिसने सहदे का हीर के साथ निकाह पड़ा शरीयत के हर पहलू को मद्दे नजर रखते हुए और गवाहों की मौजूद्गी में ये निकाह हुआ था आलमपना और अब सहदा ही हीर का असली खाविंद है मैं और कुछ जादा ना कहते हुए सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि ये शक्स एक बागी है बागी होना तो अपने आपने गुना है ही आलमपना मगर इसने शरीयत की तोहीन करते हुए उससे तोड़ने का एक और भी संगीन जुर्म किया है मैं इस शेरीयत के छेकेदार से ये पूछना चाहती हूं महाराज कि जो कुछ इसने हमारे साथ किया क्या वो संगिन जुरूम नहीं था रिश्वक्त लेकर मेरी मर्जी के खिराब मुझे जबर्दैसी किसी गैर मुर्द को सोब देने जुर्म नहीं था और सबसे बड़ा ज आलमपना इस गुस्ताक की बातों में कितनी सचा ही है इसका सबूत तो आपको इसके अपनों की गाही से मिल जाएगा जिनके सामने इसका निगा पढ़ा गया था और इसने हां कहीं थी हर्गिस नहीं पहले गवाहूं को पेश किया जाए मेरा पहला गवा कैदो चौधरी है आलमपना जो इस लड़की का सदा चाचा भी है कि तुम्हारे सामने इस लड़की ने अपनी खुशी से सैदा के साथ निकाह के लिए हां की थी किया जाँ पना नहीं यह जोट है मुझे तो हैरान की है कि अब इसने गलत कदम उठाया कैसे जहां बना अगर इसे रिष्टा मंजूर नहीं था तो तभी मना कर देती दूसरा गवाह बुलाया जाए दूसरा गवाह सुल्तान चौधरी है जो इस लड़की का सगा भाई है क्या इस लड़की ने तुम्हारे सामने निकाह के लिए रजामंदी जाहर की थी बोलो बाशा सलामत मैं आपकी इजासत से अपने भाई से सिर्फ इतना कहना चाहती हूं कि कुछ भी कहने से पहले अपनी जमीर के आवाज जरूर सुन लेना और एक बार अपनी बहन के आँखों में जरूर जहंक लेना क्योंकि यह सवाल तुम्हारी हा ना या सच और जूटका नहीं भाई बेहन के रिष्टे का भी है भाई पर बेहन के येकीन का भी है अगर आज ये येकीन तूट गया तो भाई बेहन का रिष्टा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा मैं तुम्हें अपनी खून के रिष्टे का वास्ता देती हूं जो सच है वो यह कहना देखिए आलंपना आपके सामने ही ये गुस्ताक लड़की अपने भाई को फुसलाने की कोशिश कर रही है खून का वास्ता दे देकर उसे जूट बोलने पर मजबूर कर रही है और ना जाने जी नहीं महराज जूट बोलने से रोक रही थी है मुझे हां महराज सच बोलने को कह रही थी पाब सच यह महराज कि हम लोगों ने जबरदस्ती इसकी शादी की थी अब तो रब भी हमें माफ नहीं करेगा आब और कोई दलील देना चाहेंगे आप आलमपना अगर इस गुस्ताक की आंखों में आंसु देखकर एक भाई गवाही देने से मुकर गया है तो क्या हुआ कैदो है मैं हूँ पूरी बिरादरी इस बात की कवा है दुनिया की कोई ताकत भी इस सचाई को जुटला नहीं सकती के हीर का निका सेदा से हुआ था अगर इस की तरह मैं भी घर जिम्हेदारी दिखलाते हुए आलमपना सच को जूट और जूट को सच बनाने लगूं तो शरीयत मेहसे एक मजाग बन कर रह जाएगी घर घर में हर बहु बेटी इश्क करने निकल पड़ेगी आलमपना आपने कभी इश्क किया है जी जी मैं कुछ समझा नहीं आलमपना हम यह जानना चाहते हैं कि आपने कभी इश्क किया है जी नहीं आलमपना मैं भला कैसे इश्क कर सकता हूं क्यों आप इंसान नहीं है जी इंसान तो हूँ पर इश्क कभी नहीं किया खुदा के साथ भी नह खुदा के साथ हालम पना खुदा के साथ तो इसकिया है तो फिर आपको खुदा मिला मुझे लगता हालम पना शायद मुझे खुदा मिला तो था शायद जैसे दुधा भरे शब्द हमें पसंद नहीं आपको खुदा मिला या नहीं इसका हां या ना में जवाब दो जी हां ख बात का पता है कि आप खुदा से मिले खुदा आखिर खुदा है जहापना उसके मिलने का भला और किसी को कैसे पता चल सकता है कमाल है कि कहते हैं सच्चे आशिक और माशुक मिल जाएं तो उसी वक्त दोनों जहां में खबर पहुंच जाती है यह दोनों मिले तो सारे जहां मैं शोर मच गया और आप चुप-चाप खुदा से भी मिल लिये और किसी को कानों कान खबर तक ना हुई जी वो नहीं क्या जानौ आप खुदा की बाते तो खुदा ही जाने ना तब तो खुदा ये भी जरूर जानता होगा आप अपने एक हम आप्सोस है कि आप लोगों को सही रास्ता दिखाने के बजाए खुद ही भटके हुए आपको माफ करने का हक भी हमारे पास नहीं है इन बेगुनाहों के पास है अगर आपने इन मासूमों की महब्बत को समझा होता तो आपको भी खुदा तक पहुँशने का सही रास्ता मिल गया होता सच्चे इश्क की यही तो खुबी है कि कभी वो इनसान को खुदा बना देता है और कभी खुदा को इनसान के रूबरू लाकर खड़ा कर देता है ऐसी पाक रूहों के कदम इस जमीन पर कभी कभार पड़ते हैं हम सब को मिल कर इनका खैर मखदम करना चाहिए और इनके निकाह की दुन्यावी रस्म के बंदोबस्त की शुरुवात भी करनी चाहिए आया लाड़िये नी तेरा तेरिया वाड़ा व्यावर्ण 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 आया लाड़िये नी तेरिया वाड़ आया ते सदारंग लाया लाडिये नी तेरा तेरिया वाड़ा व्यावन आया आया तेरा तेरिया वाड़ा व्यावन आया हाँ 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 खुद्रत को अगर अपने चलत पर इतना ही गुरूर है तो आज मैं उसे तोड़ कर दिखाऊंगा यह शैनाया यह जश्न यह बाजे काजे के उठते शोर को मैं मात्मी सन्नाति का ऐसा कफन औराऊंगा कि आने वाली सद्या वीदर से बिना किसी आवास के चुपचाब दबे पाउं गुजरा करेंगे तुम लोग जाओ और जैसे मैं हीर के पास बैठू लड़ूं का थाल लेकर पाउंचाना हम लोग बिल्कुल तैयार है चोधरी साहब मेरी थाल में रखा सबसे उपर चांदी के वर्क वाला लड़ू ही उठाईगा वारात आ गए है मैं चलता हूँ क्या बत है चाचा क्या अब भी तु मेरी खुशी में खुश नहीं हो कैसे खुश हो सकता हूँ जब तक मुझे तु माफ नहीं कर देती माफ ही किस बात की चाचा ये तो अपने अपने असूलों की लड़ाई थी मेरे असूली तो मुझे मार रहे है और मैं मर भी किया तो मुझे चैन तब तक नहीं मिलेगा जब तक तु मुझे माफ नहीं करती थी मुझे माफ करती थी ये क्या कर रहे हैं चाचा मुझे शर्मिना मत करो मैं तो सारे गिले शुकुए उसी वद भूल गई थी जब मुझे मेरे रांजी को सोपी जाने का फैसल हुआ था कि अधिश्य वारी जाओं मैं सब के जाओं तुने मुझे नई जिंदीगी दे दी और मर जाओं गुड़ खाके चोटे चोधरी लड्डू खाकर मरने में मिठास और भी बर जाएगी पहले यह तो बता कि लड्डू भेजे किसने हैं पाक्त हजारे वालों ने दुलहन का मुझ मिठा कराने के लिए यह मिठाई और मेवे भी हैं तब तो सबसे पहले इन पर हमारी बेटी का हक बनता है यह ले यह लिखा चाचा तुम पहले खाओ नहीं यह तेरे रांजे ने बेजा है इस पर तेरा हक पहले बनता है आज मैं बहुत खुश हूँ आज मैं बहुत कुश हूँ बतिए आज मैं खुशीचे पागल हो जाओगा मैं बाज कुछू आज मैं बाज कुछूाज P éj आ है की खाहा हुख ओचिल नह ठामोहे है च accent है की घचिल जन की बचसर म ! मुझे कुछ वोола नभी! // मुछे, मैंने पती!.. हुआ क्या…! किसे केद्वो ने कुछ कि रहाद दिया!! मेरा खोद कमी ने कहाpped sayin' अमी, बछोकी!.. यारब.. मुझे रुठाली मेरी बच्ची पर रहे हमका.. फीरे⁈ इले मेरी बच्ची, छाओवा हुआ मुए के अन्हों कुछ खिलानी हमारी बच्ची को अब में लेब चुलिए भावा वीरा वीरा जल्दिल आजग गुणादे उसे मेरा मोध जडना तो फोराना अज़ मेरे बस्पुआपाँ तुमुग और निक्ता है? कि अज़े तो चल्दी जा कि हीर को मिल केदो ने उसे जहर दे दिया है तेरी हीर तो कही नहीं सुल्टान यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता कि झाम फियर्ण सुल्टान इसले तो जाएल ह труд le owning पिले देर भना कि अरे बेर कि आंसुझ था कुझ है hai नहीर लगता है फिर बाबाने हमरे बच्पन के उस लोग का चुपिवारे के एर को सच कर दिखाया मगर तू ढून लेना मुझे मैं मैं तेर रादे कुछ इपक्षै एर कर दो पूल यहार पर फिलना सके जो पूल यहार पर फिलना सके वो फूल वहाँ खिल जाएंगे हम इस दुनिया में मिल नसके उस दुनिया में मिल जाएंगे लिखने वाले में इश्गों से आए इश्क तरी तक दीर लिखी ये पार्चों दरिया बहुत रोए तब वारेशा ने हीर लिखी करना धिस दुनिया वारेशा हीर एक वारेशा खिल जाएंगे